बेहत्रिन गेन आज का पहला मैच रागवी लेवन वर्सिस देवी लेवन गमन भाई सांथल वर्सिस रवी भाई खोरज दूसरी गेन लालभा के लिए बेहत्रिन गेन गेल दिया है चेरन टावर एंड से बॉलिंग करते हुए कि शर्पी लखनोत्रा गेन करेंगे लालभा को बेहत्रिन गेन बॉल बीडूए लालभा वाई गाई शरा एंपाई दौरा वाई गाई शरा एंपाई दौरा आज का पहला मेच दूसरा ओवर जारी बेहत्रिन गेन टावर एंड से बॉलिंग करते हुए कि शर्पी लखनोत्रा और आसान से एक रण चुराते हुए और की समापती दो और समापत होने के बाद स्कोर हुआ दो और समापत होने के बाद स्कोर हुआ तेरा रन लोस ओप जिरो विकेट्स अपना दूसरा और टिम का तिसरा उबर लेके शुकन देशाई ग्यान करेंगे लाल भागो खेल दिया है और बेहतरी इंड केज का नजारा कि शुर्बे लखनो दुरादारा और अपने इस टुनामेंट के सबसे कम उम्रे के बॉलर सुकन देशाई ने पहला विकेट लिया है लालभा के रुप में और बेहतरी इंड केज कि शुर्बे लखनो दुरादारा आरजुपाई आये है नए प्लेयर बेहतरी इंड शुकन देशाई दुरादारा हमारे अंपायर है लिम्बा भाई और हमबा बेहतरी इंड गैन शुकन देशाई दुरा बार बार बीट करते हुए प्लेयर को बेहतरी इंड शुकन देशाई दुरा इस पुरे टुनामेन के सबसे कम उम्मर के प्लेयर शुकन देशाई अपने अपना पहला मेच डेब्य करते हुए और खेला है लोंगन की दिशा में शेयरन के लिए तीसरा ओवर जारी बेहतरीन गैंड और जोड़ार अपीर ओवर की समाप्ती तीन ओवर की समाप्ती के बाद देव एलेवन का स्कोर हुआ उन्नीस रान लोस आप वन विकेट एक बोलर सिर्फ दो ही ओवर डाल सकेंगे सुमेर पुरहीत डेड बोल करार देते हुए एंपायर सुमेर पुरहीत टीम का चोथा ओवर लेके चंदुपेर आवर जनकार्म लाइव छे जोई लेवा विनन दी पुरहीत पुरहीत बोलर सकेंगेक भी ओवर बोलर सकतराण का बोलर सकतराण बैतरी गैन पुछ किया और एक रंचुरा लिया बॉलन नेम प्लीज रुसी भाई चौथा हो लेके दूसरा गैन वाइड करार देते हुए बैतरी गैन बीट करते हुए जोड़दार बॉलिंग का नजारा रगाविले अंद्वारा आगया के खेलिये भाई के रुप में एक रंचुरा मिलेगा वाइड का इशारा अंपायर द्वारा बैहतरी गैन बाई के रुप में एक रंचुरा बीट विकेट की पर किशुर भी लखनो द्रा आगया के खेला है मिस्पिल करते हुए विजैवे भुवाजी चार ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर हुआ तीस रन लोस ओप वन विकेट चार ओवर की समाप्ति के बाद डेवी लेवन का स्कोर हुआ तीस रन लोस ओप वन विकेट तीम का पाच्मा और अपना दूसरा हुआ लेके किशुर भी लखनो द्रा तीम का पाच्मा और अपना दूसरा हुआ लेके किशुर भाई बैतरिन बॉलिंग का नजारा क्लिन बोर्ड करते हुए बैतरिन बाद वर्जारी किशुर भाई लखनोतरा गेम करते हुए डीवियां को कि केल दिया है सुनिल भाई जैस्परा बैतरिन फिल्डिंग भरत जोयनाप बाउंटरी का जिम्मा संबालते हुए अपना पाचमा ओले के किशुर भाई लखनोतरा गेम करेंगे बैतरिन गेन किशुर भाई लखनोतरा गेम करेंगे बैतरिन गेन जोड़दार अपील एम्पायर पर कोई प्रभाव नहीं बैतरिन बॉलिंग का नजारा किशुर भाई लखनोतरा दारा बिखा भाई कवीराज बाय के रुप में एक रन कटती लखो पांचमा वर जारी बहुत बढ़िया स्पेल रहा किशुर भाई का विजय भाई सुवारा सौटाउन में फिल्डिंग करते हुए खेल दिया है कॉमेंटरी बॉक्स के उपर से दो रन के लिए पांच वर की समाप्दी के बाद पांच वर की समाप्दी के बाद स्कोर हुआ 34 रन लोस उप थ्री विकेट्स छेला वर छठा वर लेते हुए विजय भाई पुवाजी अपनी टीम की ओर से विजय भाई पुवाजी टावर एंड से बॉलिंग करते हुए वाईड का इशारा अंपायर द्वारा अपनी टीम का चठाओ लेके विजय भाई अपनी जुवाणा केल दिया है लंगोन की तरफ एक रन आसानी से चुरा लिया डखवर्थ लुइस के निये मनुसार मैच छे ओवर का करार दिया गया है चठाओ अबर जारी 37 रन आगे अगे खेलना चाहा बहुत बढ़िया स्टम्पिंग की शोबे लखनो दुरा द्वारा आउट करार दिया झाओ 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 बहुत रेंगे विकाट किपिंग करते हुए किशुर भी लखनोत्रा विजे भाई भुवा जी अगली गैन करेंगे गमन भाई सांथल को अपना पहला और मैच का छठाओ लेके बैतरी शोट छेरन के लिए विजे भुवा जी अवर्सिस मगर भाई सांथल चेरन पहली निंगा आखरी ओवर वाइड का इशारा एंपायर लिंबा भाई द्वारा बैतरीड गरन चकमा देते हुए वुरू गहिए वैड का इसरे वाइड के वाइड का आप गुरूर बैतरिन गैन चकमा देते हुए पहले इनिंग की आखरी ओवर दो ही गैन बाकी है वाइड का इशारा देव 11 वर्सिस रघव 11 खेल दिया है लोंगोन की तरफ कैच ड्रॉप एक रण असारी से चुरा लिया बल्ले बाजु ने समर्थ पूरो इतने कैच ड्रॉप करते हुए बैतरी शोट लोंगोन की तरफ खेलते हुए चार रन के लिए पहले इनिंग का खेल खत्म होने के बाद स्कोर हुआ पहले इनिंग का खेल खत्म होने तक डेव इलेवन ने इक्क्यावर रन करते हुए ड्रॉप की ए जए आञा बाक्याद बीए का ट्रॉप की करएगोन पहले निंगा खेल पहला इनिंग खेलते हुए डेवी लेवन ने चेव और में 51 रन बनाए है रगवी लेवन को चेव और में 52 रन बनाने है अगर निमेट आरवी लेवन लिंबाबई बरवाड पुताना अग्यार प्लेयरों लई तैयार रहे लिंबाबई बरवाड पुताना अग्यार प्लेयर लई स्टेज पासे आवे बीजी टीम छे स्वर 11 नितिन भी बारोट तैपन पुताना अग्यार पासे आवे स्टेज पासे आवे नितिन भी बारोट ग्यामर भी खाखडी स्टेज पासे आवे ग्यामर भी खाखडी नितिन भी बारोट अने लिंबाबई फुताना पुताना प्लेयरों साथे स्टेज पासे आवे अईया कला वार्शो बेजार च्वावीश सेलिब्री की सेलिब्रीटी क्रिकेट टुनामेंट गुजरात नामा कित कला कारो नी तुनामेंट यमा प्यल्ला दियोस नी प्यल्ली मेच गमन सांथल वर्सिस रवी खोरोज रवी खोरोज नी तीमे तोस जिती न गमन सांथल नी तीमने बेटिंग माथे आमंत्रण आप्यूँग गमन सांथल नी तीमे छोर नी मेच मा 51 रन करी अने 52 रनो टार्गित आप्योजे वा नी तीन भई तीन कर फ्या कि अरोजे एंगो आपनी बासा जाती मारी आई याँ ओठी पहला है। अरे बाई फिल्डिंग वाली टीम ना अग्यार सभ्योज मैदान मा उभारे अग्यार सभ्योज मैदान नी बार आई जवावी नंती अम्पायोरों ने अमनी जग्या लई लेवावी नंती जे अन मैतने जल्दीती स्टार्ट करो कहांके सियाडानो दाडो मग जेवडो होई भाई अन मग जेवडो दाडो पत्ता वार ना लागे चो ओर नी मैच मा गमन सांधल नी टीमे एककावन रन करी अने रवी खोरोद नी तीमने चो ओर एटले के चतरीस बॉलों मा बावन रन नो टार्गेट आपेल छे मगन भाई तमारा अग्यार खेलाडियो ना नाम लखाई दे जो प्लीज भाई खेलाडियो तमारा बार छे मगन भाई मगन भाई इट इस नोट फेर पर नाम बताना मगन भाई हो दिरू भाई हमारा खेलारी अपेलास भाई यह मंड मद संहित हुआ खेला भाई वह नी है पुटीज हो ना बाध बताए वा गया ना बताई ना बताई को अधा है आपेला जायना प्रिक्तरी बताई नहीं घुकिन आखाने देने अधिए है है झाल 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 आया कला वारसो अरे विश्नु भई अरे विश्नु भई ठाकवर ने टीम तयार रह से आना पसी आरवी सामें राजु भई ने टीम अरे विश्नु भई उना पसी आना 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 प बहुत रिंगें दूसरी निंग के दूसरी गैन खेलते हुए लंगोन की तरफ छे रन पहले बैटिंग करते हुए देवी लेवन ने छे ओवर में इक्क्यावर रन बनाये हैं बहुत रन का सामना करते हैं पहला ओवर जारी एंपायर आडी रबारी उठा कर खेला है फिल्डर मौचूज और ड्रॉप दूसरी रन लेने वा दो रन आसानी से चुरा लिया बहत्रें रनिंग बिटीन विकेट बने प्लेयर द्वारा वाइड का इशारा एक रंग का इशाफा अपने स्कोर में बहत्रें गैन बिट करते हुए सुनिल भाई को उठा कर खेला है छे रन के लिए बहत्रें क्रिकेट का नजारा सुनिल भाई जश्परा द्वारा और एक रंग आसानी से चुराते हुए और की समाप्ती एक और समाप्त होने के बाद स्कोर हुआ सोलारान पहले और का खेल खत्म होनी तक रागाव 11 ने अच्छे रंडेट के साथ सोलारान बनाए है टिम का दूसरा ओगल लेकी एक रंग दूसरी निंग दूसरा ओगर बावर रंग का लक्ष दिया है देवी लिवन ने खिला है एक रंग बेरन भी एम्पायर का फैसला दूरन कलावार सोब 2024 यह पहला मुकाबला रागाव 11 वर्शिस देव 11 केल दिया है भई रन भूल जो आरडी आरडी रन भूल जो वे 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 लिए कि रमवानुचे चारण एंपायर आडी रबारी उनावा चारण दूसरा ओवर जारी स्कोर हुआ तेविस रन बैतरी शोट स्टेज के सामने खेला एक रन अच्छा बैटिंग करते हुए सलामी बल्ले बाज रागवी लेवन खेला है अंपायर अच्छे रर के लिए वाइट काईशारा एंपायर लिंबा भाइद्वरा बैर अन बैटिंग वाइट न बैटिंग वाइट न बैटिंग बल्ले बाजी करते हुए रागव इलेवन के दोनों प्लेयर एक रन बैरन एक रन एक रन एक रन दूसरा वलका खेल जारी टावर एंड से बॉलिंग करते हुए एक रन दो वर की समप्ति के बाद रागव इलेवन का स्कोर हुआ बत्तिस रन बैत्रिंग किकेट का नजारा चोविश बॉल्मों जित्वा माटे विशरनी जरूर छे अगली मेंच में एंपारिंग करेगे बहुत है अच्छी रनिंग बेट्विन विकेट एक रन टिम का तुसरा ओवर लेके बैत्रिंगें लिंबा भाई टावर एंड से बॉलिंग करते हुए चार अन के लिए बेहत्रिंग क्रिकेट का नजारा कलावार सो टुथाउजन टुएंटिफोर शेलिबरिटी क्रिकेट टूनामेंट पहला मेच वाइट का इशारा लिंबा भाई उठा कर खिलाओ और बैत्रिंग केट अब आए है विजे में भुआ जी उठा कर खिलना चाहा लेकिन एक रणासानी से चुरा लिया अब आए है संगीत जगत के सुपस्टार विजे भै सुवाडा बैत्रिंगें बीट होते हुए और की समाप्ती बाइनो एकरन तीन ओवर की समाप्ती के बाद स्कोर हुआ चालिस रन लोच ओप वन विगेट तीन ओवर की समाप्ती के बाद रगव 11 का स्कोर हुआ 40 रन लोच ओप वन विगेट रगव एले विगेट को जीत के लिए 18 गेंदों में 12 रन चाहिए उठा कर खिला है और मिस्पिल्ड करते हुए 4 रन उठा कर खिलना चाहा जाट प्यर को टकराई गैन एक रन उठा कर खिला है छे रन के लिए बहतरिन क्रिकेट का नजारा रगव एले एंद्वारा वे बहुआ लगव एंद्वारा बहुआ लगव एंद्वारा पहल कि लादध्यों वे बहुआ बहुआ बड़ा बहुआ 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 लगए बहुआ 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 उठा कर खेलना चाहा चौथे ओवर का खेल जारी जीत के लिए सिफ एक रण की जरूरत औरे मेच रगावी लेवन ने आसान से चित लिया है मैन अब दमेच का खिताब विपुल देशाई मैन अब दमेच विपुल देशाई कलावार सो 2024 दूसरा मेच आर्वी लेवन वर्सीज सूरी लेवन कलावार सो 2024 दूसरा मेच आर्वी लेवन वर्सीज सूरी लेवन कॉंगरेचोलिशन रवी लेकवराज प्राइब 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 आरवी इलेवन प्लेयर लिंबा प्रवार जोडि प्रजापती इश्वर रबारी विजय दिल वाड़ चका भाई, राजन रायका, वियार, ओम परवाड, यश भाई, मितुल भाई, दवल भाई आरवी इलेवन, तमज सूर इलेवन, ना बन्ने कपतानों, टोस माटे आवे, सूर इलेवन, अने आरवी इलेवन ना कपतानों, टोस माटे आवे, कलावार सो, बेहजार चोवीश, शेलिविट्री, क्रिकेट टूनामेंट, दूसरा मेच, आरवी इलेवन, वर्सीज, नितिन भै बारोट, आरवी इलेवन ना कपतान, अने, सूर इलेवन ना कपतान, टोस माटे आवे, स्वार इलेवन नितिन भै बारोट निटीम, यस बारोट आवे, मोरलो पाटान, आवे, स्वार्टीम, समयने पाबंधी, ओरो कापामावशी भै, डक्वेश लूज प्रमान, स्वार इलेवन वर्सिस आरवी इलेवन दूसरा मेच, प्रमान, आवे, स्वार इलेवन रुकर कोशनी आरे लाए, जिक दिन रुछ अर्ड, कोशने आरे लाए, जा आतमकि और्मान, पाब मातन दूसरा कोशनी आरे राजरा initiative स्वारी लेधिक, कलावार सो बेजार चोवीश गुजरातना नमांकित कलाकारो आजनी बिजी मेच आरवी इलेवन अने स्वर इलेवन अमपायरो ने मिनन दी के जल्चे जल्ध मेच शुरू करवाए आरवी इलेवन ने टोस जितकर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया है और स्वर इलेवन को गैन बाजी का हवाला देते हुए आज का दूसरा मेच स्वर इलेवन वर्सिस आरवी इलेवन सभी प्लेयरों को बताना चाहूंगा कि प्रती मेच 6 ओवर का खेला जाएगा प्रती बोलर सिर्फ 2 ओवर डाल सकेंगे सर इलेवन के कप्दान को बिंटी के जल से जल अपने फिल्डिंग सजाले स्वर इलेवन के कप्तान नितिन भे बारोट जल से जल अपने फिल्डिंग सजाले नागर्बे भैठी पढ़िया पदार्या चे आज का दूसरा मैच स्वर इलेवन वर्सिस आरवी इलेवन आरवी इलेवन ने टोस जितकर पहले बल्ले बाज़े करने का फैसला किया है स्वर इलेवन जल से जल अपना फिल्डिंग सजाले दूसरा मैच एमपार की भुमिका के लिए गैमर्वे खाकडी भुआ जी झालेवन जी मैच एमपार को भिंटी के मैच जल से जल शुरू करवाए आरवी इलेवन वर्सीज स्वर इलेवन दूसरा मैच आरवी इलेवन के सलामे बल्लेबाज एस रबारी ज्वार का और सामने लिंबाभाई चोटिला लिंबाभाई चोटिला सापर अमपायर आरडी रबारी उनावान अरेश एमपायर सुनिलबे जस्परा लेग एमपायर आरडी रबारी ब्याख लेग एमपायर सुनिलबे जस्परा लेग एमपायर इस टूनामेंट का दूसरा मैच स्वार इलेवन वर्सिस आरवी इलेवन आरवी इलेवन के सलामी मल्ले बाज क्रिश उपर मौजूद प्रिक्ष्यक गैलेरी से जितु भाई लिंबाच्या मैच का मजा लेदे हुए जितु लिंबाच्या विक्रमांदारी ज्वाज या भई माइक लो वालो आलीन आमर भई आओ वालो ने प्लीज आमीज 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 आ पहला उवर पहला बॉल आरवी लेवन एस कुमार को एक पालंपूर एक राज को उठाकर खेला है बेट होते हुए चारन पहले गेन में बैतरीन क्रिकेट राज कोट से लिम्बा भई भरवाड पालंपूर से नितिन भई भई भारोट मारा मंदणा ना मीज वाभई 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 दूसरी गेन में पहला विकेट बैतरीन बॉलिंग का नजारा स्वारी लेवन उच्छा का माहूर दूसरे ही गेन में पहला विकेट लेते हुए जडी प्रजापती वन डाउन बैस्ट मेर के रूप में तिस्री के एंड लिम्बा भाई को बहुत बढ़िया प्लेयर है अपनी टीम की और से और खेला है एक रहन आसानी से चुरा लिया है मिस्पिल्ड करते हुए नागरभाई पायठी अगले गेंड जडी प्रजापती उठा के खेलना चाहा लेकिन पुष्किया एक रहन आसानी से चुरा लिया इस टुनामेंट का दूसरा मेच पहला ओवर गुजरात के नामांगित कलाकार उठा के खेलना चाहा स्टंप आउट की अपील जोर्दार अपील स्वारीले बंदवारा आउट करार देते हुए एंपाईर थर्ड एंपाईर का सहरा लेते हुए आउट करार दिया गया थर्ड एंपाईर अफोट स्वार अपाईर थर्ड एंपाईर नितिर बेकोल उड़ा ने आउट करार दिया बेस्ट मैन को आड़ी ओवर पांच वाल ओके पाई पर नया वेस्टमेन मितुल चौदरी पहले ओर का खेल जारी बल्ले बाद मितुल चौदरी वाइड का इशारा एमपायर आर्डी द्वारा पहले ओर का खेल जारी जयन करेंगे मितुल भाई को ओर की समापती पहले ओर का खेल समापत होने के बाद स्कोर हुआ साथ रन लौस ओप टू विकेट्स पहले ओर की समापती के बाद स्कोर हुआ साथ रन लौस ओप टू विकेट्स बैतरें गैन बाजी का पहले ओर का खेल खत्म होने के बाद साथ रन लौस ओप टू विकेट्स आव मालदरे आव आव भवराई आव दूसरा हुआ लेके मुरलो पाटन पहला हुआ लेके वाइट का इशारा एम्पाइर आडी द्वरा दूसरी गैन वाइट का इशारा मुरलो पाटन और पहतरिन का क्रिकट का नजारा चेरन के लिए दूसरे और का खेल जारी वाइट का इशारा अम्पाइर आडी द्वरा एक बाल मौन नहुरन लिदा भई और एक जड्रॉप एक रण भाय के रुपे दूसरे और का खेल जारी होलो पाटन और बीट करते हुए एल्बिकी अपिल दूसरा मैच स्वर 11 वर्सिस आरवी 11 दूसरा ओवर का खेल जारी वाइट का इशारा अम्पाइर द्वरा प्रेशर में बॉलिंग करते हुए बॉल लो पाटन दूसरे और का खेल जारी लिंबा भई भरवाड स्ट्राइक वे अपने टीम की जग जापदारी संपालते हुए जोरदार अपिल अपने टीम की जिम्मेवारी संपालते हुए लिंबा भई भरवाड उन साइट पे खेलते हुए एक रन डोल से रनाई इस तरफ आए भीया डोल से रनाई स्टेज के पास त्री से ओवर का केल जारी ग्यान करेंगे लिंबा भई भरवाड को डोल से रनाई वारा बदाओ भई और खेला है आडे चेरन के लिए चेरन चेरन मगन भाई शांधाल मगन भाई शांधाल स्टेज उपर आओ अगली गेन ब्यातरिन फिल्डिंग नमिच्शा दवरा ओर की समापती तीन ओर की समापती के बाद स्कोर होः 3.35 रन 2.4 दॉप 3 विकेट 3 वह और न आवर्नी समंपती 3 tần विकेट बोलन नेम प्लीज शंजेशी शोथा ओर का खेल जारी वाइट का इशारा अमपारा अडी द्वारा बैसाइड मरजो स्कोरन नो देखाए वाइट का इशारा अमपार द्वारा काफी तनाव में है स्वार 11 की टीम वाशु बैस देखा तु नहीं पासर बैतरिन गैन चोथा ओर का खेल जारी बैसाइड लोंग़ों की ओर खेला एक रन दूसरा में चौथा ओवर का खिल जारी लिम्बा भई बरवाड अपनी टीम के लिए खिलते हुए उठा के खिला है छे रन के लिए बहत्रिन क्रिकेट करना जारा लिम्बा भई बरवाड द्वारा इस टूनामेंट के सबसे बहत्रिन प्लेयर लिम्बा भई बरवाड चौत्था होवर का खिल जारी ग्रान करेंगे लिम्बाभी परवाट को कप्तान की जिम्मेवारी संपालते हुए लिम्बाभाई उठा के खेला है फिल्डर मौजूद बैतरिन केट्स और आउट कप्तान आउट तीसरा विकेट का पतान कप्तान को वापस पैवेलियन भेशते हुए भाई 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 नए बल्लेबाद चका भाई चोथे ओवर का खेल जारी आज का दूसरा मेच पहला इनिंग चोथा ओवर बैतरिन प्लेयरों में से चका भाई बैतरिन गैन और अच्छी रनिंग बिट्वीन विकेट एक रन आसानी से पूरा कर लिया चका भाई ने उठा करके लाए चे रन के लिए चे रन ओर की समापती चार ओवर की समापती के बाद स्कोर हुआ चोपण रन चार विकेट वही एक बोलर न ब्या ओवर अबल ब्याला चाहराद करिच्छ एक बोलर शीप दोही ओवर डार सकेंगे चार वार चार ओवर चोपण रन चार विकेट बदरी गैन अमपर बाय एक रन बाय एक रन बाय एक रन बोलर गैमर पे चंदरुमना बोलर गैमर पे चंदरुमना बोलिंग मार्फर वाइट का इशारा शुकान दिशाई द्वारा पाच में ओवर का खेल जारी गैमर पे चंदरुमना बोलिंग मार्फर उटा के के लाए छेरल के लिए बैतरिन क्रिकेट आर्वी इलेवन बहुत बहुत लंबा चंदरुमना पांच वी ओवर का खेल जारी गेमर बेच चंदरुमना बोलिंग मारफर और एक चारन के लिए चका चौका बहुत ही अच्छी रन्रेट के साथ बैटिंग करते हुए एक रन और की समापती पांच और की समापती के बाद स्कोर हुआ अग्नेश इत्तेरन चार विकेट आखरी ओवर अपनी निका आखरी ओवर नितिन बें खुद कप्तान बॉलिंग लेके नितिन बे वारोट खुद कप्तान बॉलिंग लेके छेवरन के लिए पहत्रेंच छक्का लॉंगान की दिशा में खेलते हुए कप्तान की दोलाई करते हुए आरवी लेवल के बल्लेबास अब कप्तान ने पुरा जिम्मा अपने सर पे ले लिया नितिन बारोट आ गया है अगली गेन लेकर राइट अनावर दो विगेट लेकर अपने कोटे का पहला और उसके दूसरी गेन उठाकर मार दिया गेन सीधी सीमा रेका के बाहर अंपायर सुकुन के द्वारा छेरा दो गेंदों में दो चक्के लगातार कप्तान नितिन बारोट अपने टीम के लिए टीम के उपर महंगे साबित होते हुए और इसी छे रंग के साथ स्कोर जा पहुंचा है 81 यह पारी का आखरी अवर चलता हुआ एक और सोटो प्लेंड गें दो स्टेम से बाहर अंपायर के ओर से वाइड बोल का इसारा वाइड के साहरे स्कोर जा पहुंचा है आरवी लेवन का 82 ब्यासी रन चार विक्तों के नुक्सान पर कप्तान नितिन बारोट तया एक और फिट से और यह गेंड लेक्स समसे बाहर फिर से वाइड बॉल बहुत ही बढ़िया गेंड बाजी आरवी 11 के लिए इस बार फिर से इस बार उठाकर वारने की कोशिस और वहाँ पर बहुत ही बढ़िया फिल्दिन नितिन बारोट यहाँ पर पूरी तरह से हावी हो चुके थे बोल के उपर बोल कहा गई वो ढूंडने में टाइम लगया थोड़ा धकोने बैरों में पाच्ञ रए और यह बहुत ही बाहतरी गैन तो नहीं कहीं जा सकती लेकिन बल्लेबाद चुक गय है और वह गैसे बहुत ही बढ़िया बापसी कप्तान नीतिन बारोट के दुबारा दो छक्के लगने के बाद लगए ठोन यहाँ पर डॉट गेंग एक बार फिड से तो यार बले बाद पर हावी होते होएं और इस बार यहां पर बहुती बड़िया प्लैसमेंड लेकिन स्क्वेर लेग भाई की गेंद पर भाई ने फिल्ड किया ऍरीट लेकिन ऑडि competitions पोलिए लेक्ए पारों फिल्ड किया बल्ले बाजियो को हिलने का मोका नहीं दिया कि बहुती बढ़िया गेंद बाजी नीतिन बारों दो टाकर लगने के बाद बाद बहुती बढ़िया गेंद बाजी करते वह एक बार फिर्ड से और इस बार कोई मोका नहीं और जड़ दिया छक्का सीमा रेखा के उपर से लोंगोन बाउंटरी लेंड के बाहर छे रणों के साथ यहाँ पर आरग 11 की पारी की समाप्ती छे अवर की समाप्ती पर स्कोर हुआ 9-0 90 जीतने के लिए स्वार 11 को 91 रणों की जरूरत छे अवरों में 81 बनाने है यानि की 15 की अउसत से यह मेच अगर जीतना है तो खेलना पड़ेगा यह टूर्णामेंड का हाइस स्कोर आज के दिन के जो पहला मेच हुआ था उसमें भाई पानीनी व्योस्ता जो जो कि लाडी माटे पानीनी व्योस्ता आओ तेम चो आओ अ आ अ कर दो दो कि आज के दिन का पहला में जो हुआ था रागव 11 और देव 11 के बीच उसमें उसमें आज के दिन का पहला मेच रागव 11 ने जीत लिया है और अपना स्थान कंफर्म कर लिया है अभी दूसरा मेच चल रहा है इसके बाद और तीसरा मेच आना बाकी जो कि राजू ठाकोर वर्सीस चंदू रावल आमने सामने दोने ही टीमें बिड़ेगी वो आज के दिन का तीसरा और आखरी मेच होगा और उसके बाद सेमी फाइनल के लिए दो टीमों का चियन किया जाएगा और उसमें से जो भी कोई टीम जितेगी वो पहले स्थान पर रहेगी जो टीम उसके साथ फाइनल मेच कहलेगी देखते हैं कोन सी तीम आज इस टूनामेंट में फाइनल में प्रवेस करती है और फाइनल चेंपियन बनती है फिराल तो नितिन बारोट जो की बहुती बड़िया गेंदभाजी की थोड़ा नितिन भाई भी कुछ बताना चाहते है उसके आकरी अवर जो रही थी उसमें उसको सरुवात में जो प्रोब्लेम रही थी उसके बारे में कुछ नितिन बारोट यहां से बोलेंगे बहुत दिनों को बात मैंने बॉल आत में लिया तो शुरू में दो बॉल थोड़े फ्लम्बिक हो गए बागी पीछे तो मैं टाइट हो गया था फिर तो मैं कड़क फिर क्या ओवर पूरी हो गई ज्यादा बॉल नहीं था चे हुगते ना इसलिए प्रोब्लम हो गई थोड उसको एक्जेस करने में टाइम लगा लेकिन दो बोल के बाद फिर एक्जेस हो गए थे बहुत अच्छी गेंदबाजी की नीतिन बारुट ने फिराल हमारे रागव 11 के ओनर स्री दिपक भाई पुरोहित उसका स्वागत है कोमेंटरी बॉक्स में प्लीज कम साथ में हमारे रतना भाई उनावा सुर्पंचम पुरा ट्रोनामेंट का ओर्गोनाईज जिसने किया ऐसे विश्नु भाई जेदपूर बहुत बढ़ी आयोजन पिंडा भाई भी यहाँ पर उपसीद हुए है दिपक भाई के साथ सबका यहाँ पर हारदिक श्वागत है अभी फिराल मेट सुरू होने की तयारी पहली गैंद बले बाच अमिद स्ट्राइक पर और यह गैंद पहली गैंद उचलती भी गैंद और यहाँ पर गैंद ने बले का अंजरू निकिनारा लिया विकेट की पर फिंडा भाई ने कोई गलती नहीं कि और बहुती बढ़िया केज लपक कर पहली विकेट का खात्मा स्वार 11 का पहला विकेट अमिद जोके पहली ही गैंद पर वार करना चाहते थे लेकिन बहुती बढ़िया गैंद बाज यहां पर बहुती अच्छी गैंद बाजी के साथ विकेट की पर फिंडा भाई के दोर एक बहुती बढ़िया केज और बले बाज अमीत आउट अकर वापस पर वेलियन उसका स्थान ले ले के लिए आया है नए बले बाज गेमर भाई केप्टन लिम्बा भाई आज विकेट की पिंग करते हुए बहुती बढ़िया केज लपकते हुए एक बार फिर से तयार इस बार लेक्स्टम से बाहर गैंद और वाइड बोल के रूप में यहां पर स्वार 11 का खाता खुलता हुआ एक रन से एक्स्ट्रा के रूप में गे जाने की कोई बात ही नहीं है गिर गया लेकिन को जाने नहीं दिया हाँ दोनों चंदरुमाना भाई है लेकिन भाई ने भाई को जाने दे का मोका नहीं दिया रोक दिया बहुदी बढ़िया मैच चलता हुआ एक बार फिर से इस बार निश्चित रूप से वाइड बोल और एक साहिद भाई के रूप में रहेगा दो रन मिलेगे साहिद दो के साथ स्कोर जा पहुचा है चार रन और इस बार गैंद को उटाकर मर दिया है देखना है क्या होता है वहीं होता है जो मंजूरे खुदा होता है और यह गैंद सीधी फिल्डर यस के हाथ में कोई मोका नहीं लेकिन यहाँ पर नो बोल जै स्लो बोलना तो नो बोलना तो और इसी प्रकार गेमर चंद्रुमाणा की विकेट गिरती हुई दो विकेट के नुक्षान पर स्वार 11 नय वलेबाज कुमा जो की स्ट्राइक चेंज होने के बाद अब स्ट्राइक पर आया है पहली बार यस बारोट सामना करेगे अगले गेंबाज की अगली गेंबाज की अगली गेंबाज स्ट्राइक लिए और यहाँ पर खत्रा हो सकता था लेकिन पर गेंड लगे नहीं कुमार अपनी जगह पर वापस आ चुके हैं पीड से गेंबाज त्यार अगली गेंब लेकर लेट अन अवर दू इज़ बारोट के सामने अच्छी गेंथी गेंग को कट कर दिया एक रन के लिए इसी एक रन के साथ और के पीश्माप्ती एक और की समाप्थी पर स्कोर जाप पोचा है पांच रन दो विक्टों के नु अब अब दूसरे गयंद बाजी करने के लिए दूसरी गयंद बाजी करने के लिए दूसरे गयंद बाजी का नाम दनन जे आया है वो भी लेफ टाम ओवर दविकेट डालेंगे ओर ये गेंद ने बले का अंधरुनी की नर लिया लिम्बा भाई चोकन रन देने की एक रन दे दिया ओके ओके छे रन के साथ दो विक्टो के नुक्षान पर स्ट्राइक परतियार कुमार सामना करेगे दनन जे क अगली गेंद का लेफ टाना वर दिए फुल टास बढ़िया शॉट कोई मोका नहीं निस्वी दूप से गेंद सीमा रेका के बहार छे रनों के लिए बहुदी बढ़िया शॉट कुमार के बले से निकलने वाला ये पहला चका और शी छे रनों के साथ स्वार 11 में उत्सा आ के दिखाया एक बार फिर से उटाने की कोशिस लेकिन इस बार गेंद लोंगोन पर गई फिल्डर ने फिल्ड किया थ्रो करते तब तक समय था बले बाच को एक रन लेने का इसी एक रन के साथ दिरे दिरे स्वार 11 आके बढ़ती हुई साथ 13 रन फिर एक बार फिर से इस बार उटाकर मर दिया के दवा में नीचे फिल्डर और यह बहुत यह बहतरीन कैच और यहाँ पर यस बारोड की विकेट गवारते हुए यहाँ पर स्वार 11 और हमारे बीच छोटी उमर के एक बहुत युवा कलाकर और युवा सिंगर गो बहुत तो उसका आहा। हर पर हार दिक स्वागत आ और गस्मार भी यहाँ पर आ चुके वह फोड़ी तेरारमे करनमै आ और यह भी पहुट चुके है ऑगश्मार ओड़ गोपला शा duy दोनो कंवार धूधर आज मेंदी गॉड़ादर गुज crystallalley पर आचुके है इस बार गेंट को खेल दिया और बहुत ही बढ़िया कैच और इसी बीच यहाँ पर कुमार जो कि उसका बल्ला बहुत ही चलता था लेकिन लेकिन वो भी आप आउट होकर वापस पैवेलियन जेडी प्रजापती भी यहाँ पर उपस्तित हो चुके है उसका भी यहाँ पर हार्दिक स्वागत है जेडी प्रजापती ने केच किया ओके तो उसका तो स्वागत हो चुका था सुबह से उपस्तित है इसलिए केच किया उसने दो ओवर की समाप्ति पुरे मेज के उपर जो थर्ड अंपायर की जो हमारी कामकिरी कर रहा है विक्रम मालदारी वो उसकी निगरानी वो कौन से फ्लोर पर खड़े है वो पता नहीं मुझे लेकिन पुरा ध्यान रख रहा है पुरा ओके और इसी बीच गेंद को संजेशी चोहान ने बहुत ही बड़िया तरी से प्लेस्मेंट किया सनमान दिया लेकिन सनमान का कोई टाइम नहीं है आपके पास अभी तो क्या भाठावाली ही करने पड़ेगी और इस बार गेंद ने बले का अंधरुनी किनार लिया और एक रन के लिए निकल पड़ी एक रन के साथ स्कोर जा पहुचा है चाउदा रन संजेशी चोहान स्ट्राइक पर मौझूद गेंद बाज लेट आन वर्दवी के लेकर एक बार फिड्स है फुल्टोस गेंदी उटा कर मारा हवा में निचे फिल्टर और वहाँ पर मितुल चोधरीग मौझूद थे कोई गलती नहीं आरवी 11 कोई गलती नहीं करिये लगातर ये तीसरा केच लपका है बहुती बढ़िया फिल्ट 11 यहाँ पर आरवी 11 की सजाई हुई और इसी बीच यहाँ पर स्वार 11 की पूरी टीम दिरे दिरे लड़ खड़ा आती हुई अब आया है बले बाजी करने के लिए शैलेश तया इस बार बहुती बढ़िया तरीके से खेल दिया है मिड़िकेट बाउंटरी लाइन की और फिल्टर आकर फिल्ट करते हैं एक रन ले लिया दूसरे रन के लिए बूलाना चाहते थे लेकिन मना किया इसी एक रन के साथ स्कोर भया और इसी बीज गेंद को उठा कर मार दिया है गेंद हवा में निचे फिल्टर और यह बहुती बढ़िया क्याच फिल्टर यस रबारी के द्वाना अब आये खुद गबार नितीन बारोट मारा मन ड़ाना मीक अब गाने से मेच कोनी जितना है अब बल्ले से जितना है देखते हैं स्टेज के उपर तो उसका माइक चलता है लेकिन अब देखना है अब बल्ला कैसा चलता है फिराल हमारे कॉमेंटरी बॉक्स में गोपाल सादू का स्वागत है गोविंद भाई आपका भी स्वागत फिल्कम फिराल स्टाइट पर सैले और इसी बीची है के सैलेस बें आगे निकल चुके थे लेकिन रिटर्न आने के लिए ओटो रिक्सा करनी पड़ेगी और वहाँ पर साद थोड़ा बहुत कुछ हो गया लेकिन पता नहीं चला स्टंपिंग नहीं हुआ और ये आपर एक बार मुका मिला तो दूसरी बार साद बोलो कर बले बाज वापस जो भी तीन टीमे जितेंगी उसमें से जिसका हाइस कोर रहेगा अच्छा जो तीन टीमें यहां पर जीत के बाहर आएगी उसमें से जो तीन हारेगी उसमें से जो तीन में से जो टीम ने भी ज्यादा स्कोर किया है वो टीम चोथी टीम के रूप में सेमी फाइनल खेलेगी आरने में भी मजा है वो भी सेमी फाइनल खेल सकती है लेकिन इजजद के साथ आरना पड़ेगा क्योंकि उसमें आपका स्कोर स्कोर बहुत बढ़ा होना चाहिए क्योंकि तीन तीमें आरेगी उसमें से जिसका हाय स्कोर रहेगा आरने में वो टीम सेमी फाइनल में चोते स्थान पर रहेगी यानि कि दो टीमें सेमी फाइनल खेलेगी रंडेट के हिसाब से और यहां पर नितिन बारुट ने दोड़ के स्ट्राइक ले लिया है एक रन दो दो रन पाई दो रन काउंट करना एक स्कोर के लोग स्कोर 20 ओके अब स्ट्राइक पर नितिन बारुट बहुत ही बढ़िया तरीके से गेंद को केज करने के लिए दे दिया और यहां पर और यहां पर नितिन बारुट विकेट अपना गवा आते हुए और नर्वस 90 में वापस आते हुए हमारे नितिन बारुट अब आये है नितिन बारुट का स्टान लेने के लिए उसके छोटे भाई प्रकाश बारुट लेकिन वो नो स्ट्राइक पर रहेगे, स्ट्राइक पर रहेगे, जिगर, त्यार गेंद बाच, लिम्बा बाई, और यहां पर लिम्बा बाई ने साब बोर्ड कर दिया, और दिरे दिरे स्वार 11, पूरी तरह से लड़ खणा आती हुई, नहीं लग रहा है, अब इस मेच में देखाई दे रहे हैं, क्योंकि अभी मेच के और भी ज्यादा निकल चुके हैं, और पूरी तरह से, और यह आखरी विकेट ग्राउन पर, आखरी विकेट ग्राउन पर मौझूद, नए बलेबाज नागर भाई, जिसने आखिर में केज किया था, अब वो बलेबाजी में द से लिमाबाई टू नागरभाई, और यह गेंद, बहुती बढ़िया गेंद एक बार फिर से बीट करती हुई, कोई रन नहीं, कोई नुक्सान नहीं, स्कोर अभी विरुकाव बीस रन, अब यह पूरा दारों मजार नागरभाई के उपर है, ऐसा वासू भाई बोल रहे है और यहाँ पर मिस्वेल्डिंग, बहुती बढ़िया सोट, जैसे ही दारों मजार की बात की, और यहाँ पर नागरभाई ने लगाया चोका, वासू भाई को पूरा उसके उपर विस्वास है, कि नागरभाई यह मेच में कुछ कर सकते हैं, इस पार उटा दिया, निस्चित स्तरुवात स्लो गवर में ही डालना चाहिए, जिससे कारण टीम पीछे खेलाडियों में तुड़ा वो हो जाए, एक बार फीर से खेल दिया, लेकिन इस बार फिल्टर गलती नहीं करेंगे, नागरभाई आउट आकर वापस पेवलियान और इसी बीच यहाँ पर स्वार 11 अलाड हो चुकी और इसी बीच यहाँ पर आरवी 11 ने यह मैच जीत लिया है, जीतने में साइद साथ रन के आसपास से यह मैच स्वार 11 ने हारा है, चंदु भाई रावल के अप्तान, चंदु भाई रावल के अप्तान जहां कहीं भी हो, कॉमेंटरी बॉक्स में आजीर हो चंदु भाई रावल, विष्णु भाई जेदपूर जया होगाँ दे गोमेंटरी बॉक्स में विष्णु भाई विश्णु भाई जेदपूर जया क्या होई त्या थी कोमेंटरी बॉक्स मा आजर था से विश्णु भाई जेदपूर कि पूरे टूनामेंट का लाइव प्रसारन जनकार म्यूजिक में आप लाइव देख सकते हो दोनों ही टीम के कप्तान चंदू भाई रावल और सामने वाले टीम के कप्तान राजु ठाकोर चंदू भाई रावल आ चुक है राजु ठाकोर जा कहीं भी ओ चल्दो जल्दी से तोस उचालने के लिए आ जाओ यह अज टीए अए अट कर्णा चीर नमबर नी स्वीप गाड़ी टीयावीस इटो क्थे नमबर नी स्वीप गाड़ी वच्चे नडए जयरले विननती जहें के थोड़ी साइड करेई उपढ़ से ले मेर्बान करियाने 28 28 नमबर नी गाड़ी ने त्याती थोड़ी कि अज़िए दोनों ही टीम किया कपता ना चुके और यहां पर टोस चाले के लिए हमारे यहां पर उपसित है राजु ठाकोर जहां कहीं भी हो जल्दी से आपका टोस यहां पर हो रहा है अच्छा बल्देव भई यहां पर आ चुके है उसकी और से चलो यहां पर टोस उचला गया है देखना है कौन सी टीम टोस जित्ती है चलो बै राजू भाई ठाकोर ने यहां पर टोस्ट जीता है और पहले बल्ले बाजी करने का फेसला किया है यानि कि चंदु भाई रावल और गोपाल सादू की जो टीम है उसको फिल्ड के लिए जल्दी से सल्दी से ग्राउन में जाना है लगे करें शरत कि चंदु आर प्रेश क्रीजी से ग्राई रावल यहां पर टोस्ट बाज प्राई जाए जाएगि जाना है हलो हालो यहां पर राजुबाई पटेल अनुबाई पटेल और रिया जैश्वाल उपस्तित है उसका यहां पर हार्दिक हार्दिक श्वागत भी को उसका भी आपना हर्दीक स्वागत है चलो दवल बारोट आपकी टीम रेडी पर आपकी टीम रेडी तर टॉन्ट टीम हो सियाँ खाले अबस दो प्रिनीज्कियीरन शिरती लिए अपतरिष। है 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 अखिज कर देशा है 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 अलो अथिया वीश है इत्याविश होटेर 2878 नंबर नीश्विप्ट गाड़ी नड़ेचे ले बिननधी गाड़ी पोतानी साइड करें जैसे सुनिल प्रकास भैं, कॉमेंटरी बोक्स मा आउसे, प्रकास भैं, जैंवों एदिल कॉमेंटरी बोक्स मा आउसे टूनामेंट का तिसरा मैच सूर 11 वर्सिस स्रीजी एलेवन विष्ण भै विष्ण भै जेट्पूर प्राव विष्ण भै जेट्पूर प्राव प्रेक्षेकोन विनन्ती कि थोरा बाहरनी साइड उपा रहे इस टूनामेंट का तिसरा मैच स्रीजी एलेवन स्रीजी एलेवन स्रीजी एलेवन स्रीजी एलेवन वर्सीज सूरी लेवान कैप्टन क्यों भी अमपाइन के अमपाइन अपलिया पहला ओवर लेकी कलावर्सो 2024 ट्वेंटिफॉर सेलिब्रिटी क्रिकेट टुन टावर एंड से बोलेक मार्फर आरिफ मेर ओप्सार खेलते हुए मिस्पिल करते हुए एक रन असानी से चुरा लिया वाइट का इशारा एंपायर किशुर भाई द्वारा एंपायर का नेने सही माना जाएगा आप्सार खेलते हुए मिस्पिल करते हुए एक रन आसानी से चुरा लिया अरफ मिर की अगली गैन खुटा के खिला है चार अनों के लिए बैतरिन बल्ले बाजी सूरी लेवन द्वारा वाईट का इशारा एंपायर किशुर भाई द्वारा अगली गैन लेक साट खेलते हुए बढ़िया फिल्डिंग वाईट का इशारा ज्यादा अतरिक रनों का इशाफा सूरी लेवन को और एक वाईट वाईट पे वाईट वाईट पे वाईट अगली गैन और एक क्लीन बोल्ड करते हुए काफी महंगे रहे आरिफ़ाई लेकिन एक विकेट चुराया खुद कप्तान राजु ठाकोर अपने टिम की जिम्शारी संभालते हुए और एक वाईट का इशारा और पता इटले रन और पता इटले रन पहले ओवर का खिलजारी नो रन हुए हैं अभी तक ज़्यादा अतिरिक रन दिये हैं आरिपाई ने ओवर की समापती पहले ओवर की समापती के बाद दस रन लॉस ओप वन विकेट एक ओवर नी समापती पची स्कोर धायोचे दस रन एक विकेट ना लुक्षान पर विशाल विशाल पलियड दूसरा ओवर लेके बहुत है अच्छे गहनबाज माने जाते हैं स्रीजी वलेंग की ओर से बहतरीन गहन और एक रना सानी से चुरा लिया रतना भाई गर्बा काते हुए अगली गहन राज उठाकर के लिए उठाकर के लिए चे रन के लिए कोई मौका ने फिल्डर के पास कप्तान की जिम्मेवारी संभालते हुए राज उठाकर विशाल की अगली गहन राज उठाकर के लिए बहतरीन गहन एक रन भाई के रूप में भाई के रूप में एक रन दूसरा ओवर बैतरीन फिल्डिंग अगली गहन राज उठाकर के लिए वाईट का इशारा विशाल की अगली गहन राज उठाकर के लिए रनिंग मारफर उठाके खेला है फिल्डर नीचे और एक एट्डॉप और चार रन के लिए गहन सिमा रहा के बाहर बढ़िया चौका कफ्तान की जिम्मेवारी संभालते हुए सुरी लिवन के कफ्तान राज उठाकर आखरी गहन राज उठाकर के लिए वाइट का इसारा एम्पायर कि शुर्भी लखनो तराद्वारा लेग एम्पायर एक रन दो और की समापति के बाद स्कोर जाप पहुचा पचीस रन लोस ओप वन विकेट बे ओवर पचीस रन आरी पैमीर बहुत यच्छी गेंड आरी नबारी विकेट कीपिंग बहां री बहां री बहां रहां है अधर पेके अगली गयन कुल दिपाइके लिए वाइट का इसारा एंपायर द्वारा आरिफ मेर खुल दिपाई के लिए गयर्ण करेंगे उठा के खेला है चार रण एमपार का इशारा चार रण इस टुनामेंट का तिसरा मैच पहला इनिंग उठा के खेला है तरी छे रण के लिए कोई माका नहीं फिल्डर के पास अगली गयर्ण और मिस्फिल्ड करते हुए और की समाप्ती तीन और की समाप्ती के बाद स्कोर जाप पहुचा साढ़ा त्रिश रण लॉस ओप विकेट एक विकेट वाइडगा इशारा अमपायर द्वारा स्कोरर स्कोरर प्लीज गम है कर दोटिर लो अब सक्षर ऩराव बमी अशुरार कर दोटिर वे दो बमी टना बमी यह भी इंधा है विशाल के अगलिगेन राजु धाकुर के लिए उठाके के लाए चेहरन के लिए कोई मोका नहीं स्टेडियम के उपर जागी डिगेन और ए आउट कट आउट कॉट बिहाइड रतना भाई ने बैद रिंग कैच किया वहाँ विक्टो के पीछे बर्दे पर चरक्टा विश्नगर च्वाथी ओवर का गिलजारी और एक वाईड कलावार सो 2024 इस टूनामेट का तिसरा मैच और एक वाई के रूप में मिलेगा सूरे लेवन वर्सिस स्रीजी इलेवन उठा के खेला है फिल्डर मजूड वच्केट ड्रॉप विशाल के एक लिगें बर्दे भाई के लिए और की समाप्दी चार और की समाप्दी के बाद स्कोर जाप वचा उन्चास रन दो विक्टो के नुक्षान पर बोलन नेम प्लीज नरेश भाई अपनी टीम की वर से पांच माँ वर लेकी नरेश भाई ग्यान करेंगे ओगन पच्चा 49 बैतरिन चक्का कोई मौका नहीं पच्पन रन पांच में वर का खेल जारी और ये वाईट का इशारा अंपायर द्वारा इस टुनामेंट का तीसरा मैच स्रीजी एलेवन वर्सिस सूरी एलेवन उठा के खेला है बैरन पेली बाज़ चार आबाज़ बे अगली गैन एक रान बाज़ के रुप में नरेश भाय की अगली गैन उठा के खेला है चार आबाज़ के लिए स्कूर जा पहुचा या सट बीपोला पो बीपोल नरेश भाय की अगली गैन औरे वाइट का इशारा उठा के खेलना चाहा फिल्डर मौजोज तब तक एक रंचुरा लिया और की समाफ़ती पांच और की समाफ़ती के बाद स्कोरजा पहुचा 65 रन 65 रन 4 अवर 4 अवर 2 विकेतो 4 अवर स्थ 2 विकेत इस ने आखरी अवर विक्रम पलियाड वाइड का इशारा एम्पायर द्वारा इस इनिंग का चठा और आखरी ओवर और एक वाइड वाइड पे वाइड उठा के खिला है छे रन के लिए स्टेडियम पे किरती हुई गैन बैतरिन क्रिकेट का नजारा त्वात्तिर सेवर्टित्री आखरी ओवर काफी महेंगे साबित होते हुए विक्रम पलियाड वाइड पे वाइड पे पाइड पे लिए विएड़ उड़ खाज़ पूर बूल बूल अच्छिए बूल इस लागे टेट अच्छिए शार रन के लिए गैन शिमावरिका के बहार शित्योदेरन अगली गैन वाइड का इशारा एंपायर द्वारा इस टुनमेन का तिसरा मेच पहला इनिंग आखरी ओवर एकर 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 इठ्योदेर एकर इठ्योदेर के लिए फ्लैट सका स्टेट में अच्च में आखरी खकर अखरी ओवर यह बहुल बाकी इस इनिंग के दो गैने अभी शेश पहले निंग की दो गैन का खेल अभी भी बाकी भी बीचा दारा मंगाई लिए न टाइम भूब कर रही है बहुत रिन गैन प्यारो पे जाके टकराई लाश्ट बॉल पहले इनिंग का बैतरिन गैन एक रन सित्यासी पहले बल्ले बाजी करते हुए सूरी लिवन ने 87 रन बनाए है 88 रनों का टार्गेट दिया है सूरी लिवन को कर और दो अढरा बिया दुत कर अढई झाखओ रुर अढरा पार मांगों झाल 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 पहले बैटिंग करते हुए सूरी लिवन ने 87 रन का स्कोर बनाया है स्रीजी लिवन को जितने के लिए 88 रन बनाने हैं जितने के लिए हैं झाल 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 करते हैं झाल झाल करते हैं झाल झाल कलावार्षो 2024 Celebrity Cricket Tournament आज का तिसरा मेच शूरी लेवन वर्सिस स्रीजी लेवन शूरी लेवन ने पहले बल्ले बाजे करते हुए 87 रन का स्कोर शूरी लेवन को जितने के लिए 88 रन बनाने हैं खार्षो अहिए वैस वैस बीजा बाल कोई ने पासे हुए तो किशुर भाई ने आपो तो मैं जल्दी चालू करावे श्री जी लेवन के सलामी बल्लेबाज विशाल पल्याड पहली गैन विशाल उठा के खिला है छेरन के लिए पहली गैन पर जड़ दिया चका लोंगोन की दिशा में ओके बाई बोल बार्जाय तो सत्वरे ग्रावन ने अंदर पाच्वापा विनंदी एक येन चेरन एक रण अगले गैन विशाल पल्याड के लिए ओके बाण मिश्यों मिश्यों थाम मया ओका ये लिए पर मिस्पिल पर हम बंपेश्य आट के खिलीं के लिए ररे खिलीं पहले विकेट का पतन स्रीजे एलेवन तिसरा मैच दूसरा इनिंग पहला ओवर पहल क् दूसरा इनिंग ट्वेटन टीप यॵर। इनिंह पहलेब बाँ स्रीपिटे Green पहलेब थैंपैने को विशाल पलियाड बेटी जी तो मर भई बेटी जी तो बेटी बेटी जी तो विकरम पे पलियाड बेटी ठोको अरन उठाके खेलना चाहाँ बीट हुए बैत्रिन बॉलिंग का नजारा लगली गें उठागे खिला चार जोका चार पहली ओर का खिल जारी वाइड का इशारा और एक वाइड और की समाफ़ती एक और समाफ़त होने के बाद स्कोर हुआ चौदारन लॉच्व वाइड विकेट विक्रम पल्याड विशाल पल्याड सलामी वल्लेबाज स्रीजी लेवन की ओर से अपना दूसरा ओवर खोड कप्तान राजु ठाकोर भै पौनी नी व्यवस्ता कर जो कप्तान की जिम्मेवारी संभालते हुए राजु ठाकोर टीम का दूसरा और अपना पहला होवा लेके उठाके खेलना चाहा बाय के रूप में एक रन भै कोमेंटरी बॉक्स मो पौनी लेता हुज़ो मेरू भै अगली गैन विक्रम पल्येट के लिए उठा के खेला है फिल्डर मौजूद एक रन आसानी से चुरा लिया और द्रो के रुप में विक्रम पल्येट ने चाहा रन विशान ने मना कर दिया कि रुको भाई पौनी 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 विशाल पल्येट विक्रम पल्येट राजु ठाकोर बैतरिन गैन एक रन पौनी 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 स्पीन गैन बाजी में जाने जाते है राजु ठाकोर विशाल पल्याद ट्वीट्वेंट प्लेयर बैतरिन गैन उठा के खेलना चाहा बढ़िया गेंड राजु ठाकोर द्वारा गप्तानिका जिम्मा सभालते हुए राजु ठाकोर बैतरिन गेंड बीट करते हुए विशाल पढ़ियाड को और की समाप्ती दो और की समाप्ती के बाद स्कोर जाप पहुचा 17 रन लॉच आप वन विकेट बाल नेम प्लीज बाल नेम प्लीज कुल्दिप के अगली गेंड विक्रम पल्याड के लिए और एक लीन बोल्ड पहली गेंड पर विक्रम पल्याड को बोल्ड करते हुए बेस्में नेम प्लीज गुपल सादू थिसरा मेच दूसरा इनिंग बेहत्रिन बॉलिंग का नजारा गैन हवा में मेरु भाई निचे और बेहत्रिन के आच मेरु भाई लूनी द्वारा गुपल सादू अपने जिरो स्कोर पर पेवेलेन की ओर अब आये है आरिफ मीर एक्विस बोल्मो इको ते रन बनावानाचे स्रीजी लिवानने त्रीजी ओर का खेल जारी अरिफ मीर बेहत्रिन गैन गैन हवा में फिल्डर मोजूद बेहत्रिन केच नोबोल का इशारा एंपायर द्वारा आपायर द्वारा नोबोल का इशारा नोट आउट करार दिया जाएगा प्रेट सा किश्वर भाई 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 फ्रीट थैंक्स शेलिश बेश चादरी और पैथरिंग एंड क्लीन बोल्ड करार दिया प्रेट दिवेट अगली गैन विशाल पल्योड को और वाईट का इशारा एंपायर द्वारा द्वारा दो रन एक बाई एक बाई एक बाई अगली गैन विशाल पल्योड को और खेला है वाउप साइट के साउन को टकराती हुई गैन एक रन आसानी से चुरा लिया तीन ओवर की समामती के बाद स्कोरजा पहुचा बाईस रन लोस अप थ्री रिकेट्स अपना दूसरा हो लेके राजु ठाकोर विशाल पल्योड को लेकबाय के रुपे एक रन बेहतरीन बॉलिंग का नजारा राजु ठाकोर दुवारा सोर केंदो में 65 रन चाहिए स्रीजी इलेवन को जितने के लिए प्रती ओवर 25 रन बनाने हैं स्रीजी इलेवन को उठाके खेला है 6 रन के लिए बैतरी चका विशाल पल्योड के बलने से काफी देर से क्रिस्पर जमे हुए अगले गैन विशाल पल्योड को लॉंगान की तरफ खेला है सिर्फ एक रन मिलेगा चौथे ओवर का खिल जारी स्कोर जाप पहुचा है 58 रन त्रिस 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 रन दोनों फिल्डर के बीच में गिरती हुई गैन और रन आउट बैतरी रिंड क्रिकेट करना जारा सुरी लेवन दोना यस नो यस नो यस नो में विकेट किरती हुए अगली गैन नरिष भाई के लिए आउट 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 बैतरिन फिल्डिंग सुरी लेवन द्वारा दो फिल्डरों को रुनाउट किया है चार ओवर की चार ओवर की समाफदी के बाद स्कोर जाप पहुचा हाए तीसर रन लोस अप फाइव विकेट्स बोला नेम प्लीज बोला नेम बोला नेम गटा भई पाँच माव लेके एक रन काफी टाइम से क्रिच पे जम्य हुए विशाल पलियर्ड लेकिन कोई प्लेयर उसका साथ नहीं देते हुए अगली गएंड विशाल पलियर्ड के लिए और एक लीन बोल्ड बेतरिन बोलिंग छे विकेट के नुक्षान पर स्कोर जाप पहचा इकतिस रन पांच में ओवर का खिलजारी बेतरिन गैन गड़ा पर दिवारा बेतरिन गैन बाय के रुपे एक रन पांच में ओर का खिलजारी तित्तीस रन नुबोल में पंचावन रन नुदरम में पंचावन रन करवाना बेतरिन गैन इस टुनामेन का तीसरा मेच दूसरा इनिंग पांच मा ओर प्यारो पे जाके टकराई गैन बेतरिन बालिंग एक रन और किसम अपदी पांच और किसम अपदी के बाद स्कोरजा पहुचा है 34 रन पांच विकेट के नुक्षान पर आखरी ओवर बर्देभई चरक्टा अपने पहली गैन और इवाइड का इशारा उठा के खिला है गैन हवा में कोई फिल्डर मौझूद नहीं और एक रन आसाने से चुरा लिया कवर करते हुए मेरु भाइल लुनी टूनामेंट का तिसरा मैच आखरी ओवर और इवाइड का इशारा के अरे वाइड का एट का आखरी आखरी ऐट का इसे चाहरा है और एक वाइड का इशारा एम्पायर द्वारा उठा के खिला है कमेंटरिक बॉक्स के उपर से चार अनों के लिए विष्णुपाय जित्पूर शेमी फाइनल निटी मोग बेब बॉल उठा के खिला गैन हवा में एक रण असानी से पूरा किया दोने बल्लों बाजों ने अधरन शेवा आखा किरा घंड। एकरणनल प्राथ्ण्वाओन अप्र एकरण बयायोजक मुच्ट्रोग, विश्नपेजेत्पूर, नरायन रसी बापू, रतना बेरबारी स्टेज पासे आवे लाश्ट बाल, उठाके खिला है, चार अनों के लिए, ओर की समापती, छो ओर मों, ओकरण पचास रन बनावी, श्रीजी इलेवन, ओल आउट, अरात्रिश रन्थी, श्रीजी इलेवने, सूरी इलेवने, अमेच जितिली दीजे, विश्नपेजेत्पूर, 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 जो होई, तदी कमेंटरी बॉक्स मों आजर धाए, आगेनी मेच, भै पुहने नी व्यागास्ता कर जो मित्रो भै प्लेयरों माटे पुहने नी व्यागास्ता कर जो मित्रो भै प्लेयरों माटे पुहने नी व्यागास्ता कर जो मित्रो प्लेयरों माटे पुहने नी व्यागास्ता कर जो मित्रो पॉने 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 लाव भै पॉने नी व्यागास्ता कर जो मित्रो पकालाल कंटाले पॉने लाव भै आरवी एलेवन फाइनल मों पोतानु स्थान करान कर जो मित्रो सूर इलेवन अने रागम इलेवन मती जेनो रंडेट बदारे हसे पॉने रहे से में पानल मों पोतान अने कर जो मित्रो भै बॉने नी हुबज मांका सार भै गर्मान भी शान्थल शूर इलेवन ना केप्टान और रगव इलेवन ना केप्टान टोस माटे आवे शूर इलेवन और रगव इलेवन फिए topic समय और रगव माटें पर यजुणर आवें पर इलेवन वड़ण रगवつ्गान अक्रेंध गवे इंवार शालेवन खितततीर 4 इंवार रगवीर ॥े समय मत गुज다 इंचाला और रखना में भी करें सक्षर चान वार इंप आज विश्नो भैज जेत्पूर आज आज सूरि लेवन राघावी लेवन बहुत अच्छी क्रिकेट यहाँ खेली जाती है जनाबाद एमदगर्ड रिसोर्ट में अच्छे अच्छे प्लियर अच्छे अच्छे सिंगर यहां आए हुए क्रिकेट महा संग्राम लाइव यूटूब रागव डिजिटल एंड धनकार अमरे साथी कमेंटेटर प्रकाश भाई अच्छे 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 अच्छ झाल झाल आरव 11, रागव 11, सूर 11, देव 11, तमाम 11 ना केप्टन यहाँ आजर था है, आरव 11, ना केप्टन यहाँ आजर था है, बार्फ अजब बाराइबохार्प लो लो गुरोगने इस हो अजब पराइब एच दो और लो अजब को और यह को अजब यह पाली जब टूब इन्ने इन बारे लो खाली है। बार लो भुद। अबुए जो थे अचो अबुए लोगे अच्छेशा नियादि अच्छ देशी की में वी इस स्पत्राइब ले केपटन जन्हाँ में उस करो हम आवे जड़पती कोमेंटरी बोक्स में आवे आरवी 11, रागव 11, सूर 11 अने देव 11 चारे टीमना केप्टन आवे आया अने एलोकोंनो सेमी फाइनल मेज रमा से चारे टीमनो चिठी मुझब जेना चिठी मा नाम आऊ से जे बेज बेज नाम एक साथ है यह बनने आमने सामने समी फाइनल रम से अने ए त्रोड वर नो मेज रहे से एनी धरे के नोंद लेवी तो चलो चिठी रेड़ी केटन रेड़ी केटन रेड़ी केटन रागव 11 अने देव 11 वच्चे सेमी फाइनल अने आरवी 11 अने सूर 11 वच्चे सेमी फाइनल ओके चिठी धाई चुकी चाहे अने मेज स्टार्ट थासे तो पहलो मेज रमा से पहली सेमी फाइनल मात्र त्राण वच्चे रेशे रागव 11 अने अने देव 11 अने देव 11 अने देव 11 ना कप्तान येमना पोत्पोत ना खेलाडी लेए अलग टिम बनाई ले अन दरेक मित्रों ने विननती के ग्राउन नी बार थोड़ाक रे तो बहुत मज़ाव से दरेक कलाकार मित्रों येमनी साथे आवेल तमाम भाईयों बदाई ने नमर विननती के खुर्षियों से येले मेदान नी थोड़क बार उपार हो तो मज़ावे के क्रिकेट नी ये लाइव मेच छे नी मज़ावे आप भुआ जी दरेक मित्रने नमर विननती ग्राउन नी बार खुर्षियों आपी छे व्यवस्तित जग्या बेशी जाए दरेक मित्रने नमर विननती के ग्राउन नी बार थोड़क बेशी जाए बेश्वानी सरस्मजा नी व्यवस्ता करी छे ये याँता हमारा रागव डिजिटल यूटूब लाइव महन भाई राजबाई दरेक कलाकारो जहिया बता रहे छे आर्दिक आर्दिक येमने दिल थी आवका रहे छे त्रण ओवर नी मेच छे त्रण बोलर नाक से अने सिंगल सिंगल एक एक ओवर त्रण बोलर नाकी सक्षे आयना नियम छे सेमी फाइनल ना अने फाइनल जे छे इच्छ ओवर नी रमा से प्रकास भाई फरिती नमर विननती के मेदान नी बार तमाम भाईयो अपना बेशी जाओ सरसरिते या टीम नो आयजन थाईरी उसे क्रिकेट क्रिकेट का मज़ा लेना है तो बाहर चले जाईए अपनी अपनी खुर से संभाल लीजिए हमारे गोपाल सादु जी यहां आथ में बैट पकड़ते आए हुए पहला सेमी फाइनल रागव 11 वर्सिस देव 11 एमेच तिन तिन ओवर का खेला जाएगा जिसमें एक बोलर एकी ओवर डाल सकेंगे पहला सेमी फाइनल डेव 11 वर्सिस देव 11 तिन ओवर का मेच एक बोलर शिप एकी ओवर डाल सकेंगे फाइनल चे ओवर का खेला जाएगा तिनों ओवर सिंगल सिंगल ही डाले जाएगे एक बोलर शिप एकी ओवर डाल सकेंगे अंपारों ने विनंदी के जल्दी माँ जल्दी मेच चालू करावे बाद में अंदेरा चाँ जाएगा भाई फाइनल में मजा नहीं आएगा कलावार सो 2024 सेलिब्रिटी क्रिकेट टूनामेंट ए पहला सेमी फाइनल देव 11 वर्सिस रागाव 11 एमपारों को बिन्टी के मेच जल्द से जल्द शुरू करवाए मोहनबे पतेल गाड़ी की खोज में हमारे साथ कोमेंटरी बॉक्स में गमन भाई सांथल रवे भाई कोरज नितिन भाई कोलवडा हमारे साथ कोमेंटरी बॉक्स में मेच का मजा लेते हुए गमन भाई सांथल रवे भाई कोरज नितिन भाई कोलवडा मोहन भाई पतेल राजु भाई मेच टार्ट पहला सेमी फाइनल कड़ा मुकाबला रागव लेवन वर्सिस देवी लेवन तीन ओवर का मैच केला जाएगा पहला सेमी फाइनल पहला गेन भाई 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 ना खेलाड़ियों ने विननती प्रेक्षकों ने विननती के मेधान नी बाहार आवे प्रेक्षकों ने विननती के मेधान नी बाहार आवे पहला सेवी फाइनल कड़ा मुकाबला तीन ओवर का मैच पहला ओवर रनिंग मार्फर उठा के खेला है छे रन के लिए पहली कैन पर विपल देशाई ने जड़ दिया है छका दूसरी कैन रनिंग मार्फर और एक रर बाय के रूप में कड़ा मुकाबला देव इलेवन वर्सीस रगव इलेवन उठा के खेला है फिल्डर नीचे चार अन के लिए गैन बाउन्डरी के बाहर बैतरिन पहले गैन में छका दूसरी कैन में छका विपल देशाई बैतरिन बल्ले बाजी का नजारा कभी महत्वपूर्ण मेच सेमी फाइनल मेच तिसरी कैन वाइड का इशारा लेवा भाई द्वारा बॉलिंग मारफ़र्ण उठा के खेला है बिल्डर नीचे बैतरिन केच और आउट कॉमेंटरिक बॉक्स में मेच का मजा लेते हुए रवी भाई बैतरिन गैन आपड़ी वच्चे मेच का मजा लेते अलवीरा बैन मीर पदारे है हार्दिक स्वागते अलवीरा बैन मीर और कैच ग्रॉप पहली ओवर की समप्दी के बाद स्कोर्जा पहुचा है 14 रन लोस अप वन विकेट हमारे बीच अलवीरा मीर पदारे है हार्दिक स्वागत है अलवीरा मीर का दूसरा ओवर बैट त्रीन गैन एक रन भाई के रूप में दूसरा ओवर अगला गैन सुनिल भाई शुरू परा के लिए जश्परा जश्परा आर्जु भाई बैटरिन गैन चकमादिया बॉलर को मेच का लुक लेते हुए लक्षमन भाई पाला वासना बढ़िदे भाई चरक्टा बैटरिन गैन बैटरिन कीपिंग लाल भादवारा अगली गैन सुनिल भाई जश्परा बैटरिन गैन एक रन बाई के रूप में मेच का लुक लेते हुए अनिल भाई खेरवा बोपा भाई पिलवाई और संजे बांडू बैटरिन गैन पुष्किया एकर कलावार सोट 2024 कड़ा मुकाबला सेमी फाइनल तीन ओवर का मेच दूसरा ओवर का खेल जारी एक वाईट एक वाईट एक वाईट बेर अगली गैन लिफ्ट है ब्रेश्मेंट के लिए उठा के खेला है प्रेश्मेंट के लिए बैटरिन चक्का लंगों के खेत्र में चेरन के लिए अग्या दो ओवर का खेल समापत होने के बाद स्कोर जा पहुचा है अठाइस रन बैए ओवर अठ्यावी रन चम्विश रन भै शोरी सम्विश रन बैए ओवर चम्विश रन आखरी ओवर आखरी ओवर लेते हुए गपरु भाई गपरु भाई टावर एंट से बॉलेंग करते हुए यान करेंगे सुनिल भाई को बैहतरी गहन चक्मा देते हुए सुनिल भाई जश्परा को बैहतरी गहन चक्मा दिया एक रन बाई के रुप में स्यमी पाइनल का पहला इनिंग आखरी ओवर उठा के खेलना चाहा और आउट क्लिन बोल्ड अगले बेस्ट मैन किशोर में लखनोतरा काभी जाने माने मल्लेबाद है रगवी लेवन के बैतरिन गहन गपरभाई वर्शीज बैतरिन गहन एक रन गपरभाई की अगली गैन सामना करेंगी उठा के खेलना चाहा एक रन टीन ओवर की समाप्ती के बाद स्कोर पर स्कोर जित्वा माटे के लिए तीसरान का लक्स दिया है तीन ओवर तीसरान जित्वाई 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 पर दिया है कलावार्शो टूथाउजन ट्वेंटिफोर एक कडा मुकावला पहला सेमी फाइनल देव इलेवन वर्सिस रागव इलेवन देव इलेवन ने ओपनिंग मल्ले बाज रिंकेश देशाई डियो देशाई सलमी मल्ले बाज गमन भाई भुवाजी खेल दिया है लोंगोन की दीशा में चार है आर्वी इलेवन अने सूर इलेवन ना कप्तान आर्वी इलेवन अने सूर इलेवन ना कप्तान कोमेंटरी बॉक्स मों आवे तो आस माटे रागा विलेवन ने पहले बल्ले बाजी करते हुए तीन ओवर में 29 रन बनाए है डे विलेवन को जितने के लिए तीन ओवर में 30 रन का लक्ष ट्वास माटे शिक्को पहे आज बाजू बॉल पड़ा हुए तो अमपाई ने आपा विणन दी आरवी इलेवन पर्सिस सूर इलेवन टॉस नेतिन को लवड़ा आरवी इलेवन ने टॉस जितकर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया है दूसरा श्यामी पाईनल आरवी इलेवन पर्सिस सूर इलेवन आरवी इलेवन ने टॉस जितकर बल्ले बाजी करने का फैसला किया है इस दोनटी मेसेज जो भी जितेगा तीन ओवर तीस रण एक रण बाय के रुप में सूर इलेवन के सलामी बल्लेबाद रिंकेश देशाई देशाई बैतरिन बॉलिंग तीन ओवर का इमेच पहले ओवर का खेल जारी तीन ओवर में तीस रण का लक्ष उठा के खेला है छे रण के लिए कोई महका नहीं फिल्डर के पास बॉलर के पास बॉल बॉल रिंकेश देशाई की दमाकेदार बैटेंग कड़ा छक्का जड़ा बैतरिन गेंड वाइड का इशारा एम्पायर द्वारा डेव एलेवन को चितने के लिए तीन ओवर में तीस रण बनाने हैं बाय के रूप में एक रण वाइड दो रण कड़ा मुकाबला पहला सेमी फाइनल बैतरिन गेंड बैतरिन कोई केट्रोप आसान नहीं होता शुकाने जाय की जोड़दर फिल्डिंग अगले गेंड बैतरिन गेंड और किसम आपती एक और किसम आपती के बाद स्कोर जाप पहुचा है ग्यारारन तीस रन बनाए तीस रन का लक्ष दिया देवी लेवन को दूसरी ओवर लेके किशुर भई लखनोत्रा पहले ओवर में ग्यारारन बनाए हैं देवी लेवन ने और दूसरा ओवर किशुर भई लखनोत्रा बैतरीन गैन किशुर भई द्वारा बन्सितर स्टुडियो अनर किशुर भई लखनोत्रा बॉलिंग माफर बैतरीन गैन पहली गैन डॉट दूसरी गैन डॉट दूसरी ओवर का खेल जारी तीन ओवर में तीस रन का लक्ष देवी लेवन को बैतरीन गैन किशुर भई द्वारा कड़े मुकाबले में तीन गैन डॉट दालते हुए बैतरीन बॉलिंग का नचारा किशुर भई द्वारा तीन ओवर के मैच में दो गैन डेट तीन गैन बैतरीन गैन डॉट पे डॉट बैतरीन बॉलिंग का नचारा किशुर भई द्वारा अब आये है आर्जो देशाई अपनी दूसरी ओवर में चार गैन डॉट डालते हुए किशुर भई बैतरीन बॉलिंग का नचारा भई ओवर मुरिताय पसिटिक और मुरिताय पसिटिक का नचारा बेस्टमेंट ओवर पूरिताय पसिटिक का नचारा बेस्टमेंट ने विजट हाकोर पानी की खोज में बहुत ही अच्छी बॉलिंग का नचारा की शुर भई द्वारा चार गैन डॉट डाल चुके है तीन ओवर के मैच में चार गैन डॉट बैतरीन बॉलिंग का नचारा इस टुनामेंट का पहला कडा मुकाबला स्यमी फाइनल देव 11 वर्सिस रागव 11 अगली गैन एक रण बाय के रुप में दूसरी ओवर का आखरी बॉल पांच जैनो में श्रिप एक ही रण दिया की जुर भई ने वो भी बाय के रुप में आखरी गैन दूसरे ओवर के आखरी गैन बैतरी गैन मैडन ओवर डालते हुए कि शुर भई लखन उतरा एक रण बाय के रुप में बैट के रुप में ओके दोवर की समावदी के बाद स्कोर जा पहुचा स्कोरर बैवर बार रण दोवर की समावदी के बाद स्कोर बारा रण आखरी ओवर बॉलिंग का जिमा संभालते हुए शुकन देशाई अपना पहला मैच डेब्यू करते हुए आखरी ओवर शुकन देशाई टावर एंड से बोलिंग मारफर और अच्छे रण बैतरी छका पहले ही गैन में अठारा रण शीप पांच गैन देबाकी है पांच गैन में बारा रण आखरी पांच ओवर काशेश खेल बाकी है और बारा रण चाहिए बैतरी उठा के खेला है छे रण के लिए बैतरी छका देव भाई दो गैन दो चके उम्मीद चकाई देव इलेवन जितकी उम्मीद दिखाई आखरी चार गैन का खेल बाकी उठा के खेला है और छे रण तिसरा चकाई और देव इलेवन ने एप मैच जित लिया है बहुत ही कड़ा मुकाबला था तीन ओवर का तिसरान का लक्स दो ओवर और तीन गैन में ही पुरा कर दिया देव इलेवन ने आर वी इलेवन वर्सिस सूर इलेवन दुसरा सेमी पैनल में है आच आर वी इलेवन वर्सिस सूर इलेवन जल से जल टौस के लिए आए आर वी इलेवन सूर इलेवन टौस तो था यह भई आर वी जित दूसरा सेमी पैनल आर वी इलेवन वर्सिस सूर इलेवन आर वी इलेवन ने टौस जित कर पहले बल्ले बाज़े करने का फैसला किया है दूसरा कड़ा मुकाबला दूसरा सेमी पैनल आर वी इलेवन वर्सिस सूर इलेवन के बिचे के खेला जाएगा आर वी इलेवन ने टौस जित कर पहले बल्ले बाज़े करने का फैसला किया है सूर इलेवन के कप्तान को बिंती के अपने प्लेयर को फिल्ड में लगाए सुबध भाई दवे कोमेंटरी बॉक्स की ओर भाई देविलेवन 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 ना प्लेयर होने विननती के बाहर आवे बिजी सेमी फाइनल जल से जल प्रफी को ग्राउन में लाते हुए ट्रोफी को ग्राउन में लाते हुए फाइनल ट्रोफी रंदर्स अब ट्रोफी बेस्ट बॉलर मेन अब्दमेज का खिताब विजे में पुवाजी ड्रोफी को लाते हुए वासु दे वासु पे जगुदन बर्दे पे चरक्ता ट्रोफी को स्टेज में लाते हुए बर्दे पे चरक्ता वासु पे जगुदन आर्वी लेवन वर्सिस शूरी लेवन शूरी लेवन ना कप्तान को मिंटी की जल्से जल्द अपनी पिल्दिंग सजाले सूरी लेवन राजु ठाकोर जल से जल अपनी फिल्डिंग से जाले दुसरा कड़ा मुकाबला आरवी लेवन वर्सिस सूरी लेवन सूरी लेवन ने ट्रॉस जितकर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया है तीन ओवर का ए मैच एक ओवर एक बॉलर सूरी लेवन राजु ठाकोर जल से जल अपनी फिल्डिंग से जाले दवे सुरावली ग्रूप रवी भाई दवे भाई मैदोन खाली करो अमपायर को बिंटी के जल से जल मैच शुरू कराए अमपायर लिम्बा भाई जल से जल मैच शुरू करवाई अभी भी एक फाइनल मैच खिलना है कला वार्शू टूथाज़न ट्वेंटी फॉरू दूसरा कड़ा मुकाबला दूसरा से मिफाइनल तीन ओवर का मैच अमपायर अव 막 हमpei शुकर बवडी सु करभारी शुकर बवडी उन्हा बना घएर्शू अमपः अवे ऑमपायर पर लेगए अपायर लेगए आपायर लेगए अपायर मुकर्विशन भी श्रुपी लेगए अपायर जो दूसरा कड़ा मुकाबला सूर 11, आरवी 11, एमपायर के रुप में गबर भाई, लेगए अपायर के रुप में सहिलिश मैं चौधरी तीन ओवर का मैच, एक बॉलर, श्रीप, एकी ओवर डार सकेंगे वाइड का इशारा, एमपायर द्वारा दूसरा कड़ा मुकाबला, पहला ओवर और मिस फिल्चार रन के लिए गैन बाउंटरे के बाहर दारीना दारा सब्य, जेवी काकडिया साहिब, टूंकत समयनी अंदर, आपनी वच्चे, पदारी राया चे दारीना दारा सब्य, जेवी काकडिया साहिब, टूंकत समयनी अंदर, आपनी वच्चे, पदारी राया चे अगली गैन अन की तरफ खेला है एक रण के लिए अगली गैन बैतरिन फिल्डिंग बर्देपे चरक रद्वारा अगली गैन दूसरा कड़ा मुकाबला पहला ओवर और एक क्लीन बर्ड करते हुए दूसरा सेमी फाइनल पहला ओवर बैटे का जिम्मा मितूल जोद्रे उठा कर खेलना चाहा पहले ओवर का खेल जारी मितूल जोद्रे उठा कर खेलना चाहा सिर्फ एक रण ओवर थे विष्टु में पहले ओवर की समाप्दी के बाद स्कोर्चा पहुचा आट रण मितूल जोद्री उठा कर खेला है चाहर रण के लिए काफी सारा अनुपव मितूल जोद्री को क्रिकेट का उठा कर खेला है छे रण के लिए बैतरी छका उठा कर खेला है और छे रण के लिए एक च्वक्का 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 बैतरी ग्रिकेट और एक च्वक्का मितूल जोद्री के बल्ले से बैतरी ग्रिकेट वाँ अमेरिकन दूसरे और का खेल जारी उठा के खेला है चार रणों के लिए और की समप्ती दो और की समप्ती के बाद स्कूर जा पहुचा स्कूर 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 दूसरी ओवर का आखरी गैन दो और की समप्ती के बाद स्कूर जा पहुचा पात्रिस रण थर्टि फाइव आखरी ओवर कप्तान के हाथों में गैन राजु ठाकोर अपनी टिम का आखरी ओवर लेते हुए खुद कप्तान राजु ठाकोर दूसरा कड़ा मुकाबला दूसरा सेमी फाइनल तीन ओवर का मैच तीसरा हूर बहतरी फिलिंग एक रन आसानी से जुरा लिया उठाके खेलना चाहा फिल्डर मौजूद एक रन तीसरे ओर का खेलजारी और वाइड का इशारा एम्पायर विष्णु भाई जेत्पूर द्वारा एम्पायर का जिम्मा विष्णु भाई जेत्पूर लेग एम्पायर साहिलेश च्वादरी बालवा बेहत्रिन गैंड और एक रन और दूसरा रन के लिए भागे है और यह आउट अम्पायर दारा आउट का इशारा कोई जरूरेश नहीं थी दूसरे रन की पहली इनिंग के सिफ दो बॉल बागी राजु ठाकोर वर्सेस जडी प्रजापती और एक वाइड बेहरन एक वाइड एक भाइड दो और का खेल सिफ जारी दो बॉल का राजु ठाकोर वर्सेस जडी प्रजापती उठाके खेला है फिल्डर मौजूद और एक एच आउट पहले इनिंग आखरी गैन राजु ठाकोर वर्सेस मितुल चौदरी आखरी गैन पहले इनिंग उठाके खेला है फिल्डर के लिए कोई मका नहीं फिल्डर के पास और पहले इनिंग में स्कोर चा पहुचा स्कोर अरताली रन 48 रन तीन ओवर अरतालीस रन जितने के लिए 49 रन बनाने हैं सूरी लेवन को आर वी लेवन जल से जल अपना फिल्डिंग सजा ले अभी भी एक मैच फाइनल का बाकी है मो झाल झाल दुसरा कड़ा मुकाबला सूर 11 वर्सिस आर्वी 11 आर्वी 11 ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 48 रन बनाए हैं सूर 11 को जितने के लिए 49 रन बनाने हैं 3 ओवर में बहुत कठीन लक्स बैतरिन गैन एकरन और एकरन बाई के रुप में दूसरी निंका पहला और उठा के खेला है गेन आवा में चार बैतरिन जोका लोगों की डिसा में और ये करन बाई के रुप में उठा के खेला है चेरन के लिए बैतरिन जोका एकरन बाई और किसम आपती पहले और किसम आपती के बाद स्कूर जाब वहचा श्कूर चोदा रन 49 रन का लक्ष दिया है आरवी लेवन ने सूरी लेवन को पहला ओवर चोदा रन दूसरा ओवर बैतरिन बिल्देंग औरे यस नो यस नो औरे रन आओ दूसरे ओर का खेल जारी उठा के खेलना चाहा और बैतरिन फिल्देंग एक रन कलावार सो बैजार चोवीश बिजी सेमी फाइनल उठा के खेला है चाहा रन के लिए बैतरिन चोगा लोंगोन की दिशा में बैतरिन चाह कमादे टे हुए बैस्टमेन को कप्तान के हाथों में जिम्मा तीन ओवर में उन्चास रन का लक्स दूसरा ओवर जारी खुद कप्तान बैतरिन पॉलिंग का नजारा रविखोराज उठा के खिला है और चार रन मिस्फिल करते हुए चार रन दो ओवर की समाप्दी के बाद स्कोर जा पहुचा तेविस रन आखरी ओवर आखरी ओवर सब्वेश रन चाहिए मैच जितने के लिए मितुल चौधरी पॉलिंग मारफर आखरी ओवर सब्वेश रन गैन हवा में मितुल चौधरी नीचे और एबैतरिन केच आउट काफी सारा अनुभव मितुल चौधरी के पास बैतरिन गैर्वाइट काई सेरा विष्णुभाई द्वारा हाइट वाइट अंपायर विष्णुभाई सहीले चौधरी बैतरिन गैन मितुल चौधरी द्वारा बैत वाइट काई सहरा अंपायर विष्णुभाई द्वारा कैप्टन के हाद में जिम्मारी बैतरिन बॉलिंग मितुल चौधरी अपने टीम को जीत की और ले जाते हुए बितुल चौधरी वर्सीज राधु ठाकोर आखरी ओवर्भाई ओकेन हवामें फिल्डे निचे अरे आऊट। बैतरीन क्रिकेट कारना जारा मितुल चौदरी दोरा। विकरमबह मालदारी विकरमबह मालदारी ज़वए त्या स्टेश उपरावें विकरमबह मालदारी। कर दो कर दो स्विश्जा कर दो मिन 15 सेुटने तरहे कि पहलत रोदी。 देव 11 ने टोस जितकर पहले गैन बाजी का फैसला किया है 6 ओर का मैच खेला जाएगा देव 11 ने टोस जितकर पहले गैन बाजी का फैसला किया है और आरोट किया है आरवी 11 को गमन भेव भुवा जी चा का मजा लेते हुए रवी खौरज चा डुड़ते हुए कडा मुकाबला फैनल मेच आरवी 11 वर्सिस देव 11 चा ओर का मेच डेव लेवन को विंटी के जल से जल अपना फिल सजाले बाद में अंदेरा जाएगा मजा नहीं आएगा कला वर्सो टू थू होशंग ट्वय्टिफॉर सुपोच दावे रवी वे एम्पार मते विवस्च्वधरी, श्रिजी साउन पालवा, थर्ड एंपायर, खड़ा मुकाबला, फाइनल मेच, आर वी लेवन वर्सिस दे वी लेवन, छ्या ओर का मेच, गबर भाई के हाथों में गेड, कुमार के हाथों में बला, लिम्बा भाई के हाथों में बला, जल से जल मेच शुरू करवाएं, अंपायर, सुपोच दवे, लेग अंपायर, प्यूस च्वाधरी, उठा के खेला है, चैरल पहले ही गयर्ट चका जड़ दिया है, कुमार ने, कड़ा मुकाबला, फाइनल मेच, लिम्बा भाई, उठा के खेला है, दूसरी के, दूसरा चका, बेहतरी क्रिकेट का नजारा, कुमार द्वारा, कड़ा मुकाबला, दो गयर्ट, दो चके, कुमार के बल्ले से, गबर भाई पे प्रेशर मनता हुआ, उसकिया, एक रण, भाई के रुप में, भाई का इशारा, एंपायर सुबत भाई द्वारा, अगली गयर्ट, कुमार, ओ वाईट का इशारा, वाईट, और एक वाईट, प्रेशर मनता हुआ, कबर भाई पे, बैतरिन घैन, बूच किया, एक रण, सभी लेडिश सिंगर को मिंती, सभी लेडिश सिंगर, एवं, सभी लेडिश को मिंती, कि स्टेज के पिछे आए, एक रण, बधी बैहनों ने विनंती के स्टेजनी बाजुमों आवे, बधी बैहनों ने विनंती के स्टेजनी बाजुमों आवे, बैतरिन घैन, एक रण, एक ओवर की समाप्ती, एक ओवर की समाप्ती के बाद स्कोर जा पहुचा 21 रन, एक ओवर 21 रन, खड़ा मुकाबला, फाइनल मुकाबला 22 रन, आरवी एलेवन के कुमार एन लिंबा भाई मित्तल बेन, चल्पा बेन, नेविनदी के श्रेतनी बाजुमों आवे बदिबेनो नेविनदी के श्रेतनी बाजुमों आवे बैतरिन गैन बदी बैनोने विननती सरला बेन वित्तल बेन जेजे सिंगर छे तेमने विननती के श्रेतनी बाजुमोचे चक्या छे तिया आवे फाइनल मुकाबला दूसरा ओवर आर वी इलेवन वर्सिस डेव इलेवन डेव इलेवन ने पहले टोचित कर फिल्डिंग का फैसला किया था बैतरिन बोल्ड लिम्बा भाई को बोल्ड किया है बैतरिन गेन बाजी अब आर वी इलेवन की जिम्मेवारी मित्तुल चौधरी पे दूसरे ओवर का खेल जारी वाइड का इशारा एंपायर सुबद दवे द्वारा हमारे फाइनल के अंपायर सुबद दवे लेग अंपायर प्यूस चौधरी बैतरिन गेन आ गया के खेलना चाहा चकमा दिया च्छाह ओवर का मैच दूसरा ओवर बैतरिन शोट बैतरिन फिल्लिंग और एक रन आ गया के खेलना चाहा और की समापती दो और की समापती के बाद स्कूर्चा पहुचा पच्चीस रन दो ओवर पच्चीस रन खड़ा मुकावला तिसरा ओवर मित्तुल चौधरी के लिए बैतरिन गेन पेरों में जाके टकराई बॉलिंग मारफर मित्तुल चौधरी को ग्यान करेंगे वाइड का इशारा हमारे मित्तुल चौधरी को ग्यान करेंगे वाइड का इशारा हमारे मित्त विशाल भई कवीराज वर्दान बारोट उठा के खेला है फिल्डर मौजूद चार अन के लिए मिस्पिल्ड करते हुए बैजार चौविश कला वार्षो बैजार चौविश शेलिब्रिटी क्रिकेट टूनामेंट फाइनल मेच तिसरा हुआर बोलर बोलिंग मारफर ग्यान करेंगे मित्तुल चौधरी को बैत्रीन ग्यान बैत्रीन ग्यान आगया के खेला है फिल्डर उसके पीछे लेकिन चार रन मिस्पिल्ड करते हुए बैत्रीन चौगा मित्तुल चौधरी के भलने से काफी सारा अनुपव मित्तुल चौधरी के पास पदारो विश्णुपई या लोडा बैत्रीन ग्यान ओर की समाप्ती तीन ओर की समाप्ती के बाद स्कोर चाप पहुचा है साड़तिस रन त्रण ओवर साड़ा त्रिस रन च्वथा ओवर कुमार को ग्यान करेंगे कॉट बिहाइंड और आउट करार दिया बैत्रीन बॉलिंग का नजारा कुमार को पैवलेन की ओर पेशते हुए आउटी प्रजापती उठा के खेला है कोई फिल्डर नहीं और एकरन आसानी से जुरा लिया च्वथे ओवर का खेल जारी ग्यान करेंगे मित्वल च्वधरी को पैरों में जाके टकराई गैन बहुत ही बढ़ी आगैन आरजू टावर एंड से बॉलिंग मारफर मित्वल च्वधरी को गैन करेंगे उठा के खेला है चैरन के लिए कोई वहका नहीं बिल्डर के पास बैतरी चक्का अपने अनुपरव दिखाते हुए मित्वल च्वधरी आरजू गैन करेंगे मित्वल च्वधरी को बैत वाइड का हिशारा एंपायर सुबूत भाई द्वारा एंपायर कॉल आखरी माना जाएगा ये फाइनल मेंच कड़ा मुकाबला और जो भाई गैन करेंगे मित्वल चौधरी को और एक वाइड वाइड पे वाइड अतिरिक्त रनों की संक्या बढ़ती हुई बेहचार पच्चीस कलावार सो आबुगड पोलो ग्राउंड चौधे ओर का खेल जारी आरजुपाई रनिंग मार्फर मित्वल चौधरी को ग्यान करेंगे और एक वाइड वाइड पे वाइड अरजुपाई टावर एंड से पैद्रिन गैन चौधे ओर का आखरी बॉल अरजुपाई मित्वल चौधरी को और एक वाइड वाइड पे वाइड बहुत यच्छी विकेट कीपिंग लाल बाद्वारा वाइड बहुत ज्यादा अतिरिक रन दे चुके हैं चौधी ओर में आरजुपाई बहुत रिन गैन वापसी करते होई एक रन बाई के रुप में चार ओवर की समावति के बाद स्कोर जा पहुचा स्कोर बाववन रन चार ओवर बाववन रन गबरुभाई जेडी प्रजाबती को उठा के खेला है चेरन के लिए कोई मोका नहीं पहला गैन चका पाँचमा ओवर जारी पहली गैन गबरुभाई जेडी प्रजाबती ने जड़ दिया चका अच्छी गैन एक रन पाँचमी ओवर का खेल जारी जेडी प्रजाबती को गैन करेंगे उठा के खेला है गैन हवा में फिल्डर नीचे और ड्रॉप एक रन आसानी से चुरा लिया कड़ा मुकाबला फाइनल मेच पांचमा ओवर गबरुभाई के हाथों में गैन मितुल चौधरी स्ट्राइक वे और खेला है कोमेंट रिबॉक के उपर से अंपायर चार चौका मितुल चौधरी के बल्ले से पांचमा ओवर गबरुभाई मितुल चौधरी को गैन करेंगे आगे आगे खेलना चाहा बैतुल चौधरी गैन समझ नहीं भाई मितुल चौधरी पांच ओवर की समावदी के बाद स्कोर जा पहुचा है खेलना चाहिए कन हो चेल्पायशर्णीड मितुल चोफ़े आगे अम पांच ओवर परसर चरन, एक ओवर भागी जेएए एक ओवर भाकी भाई छोवन इमेच वाच ओवर पर सट रन कला वार्शो बेजार चोवीश सेलिबिटी क्रिकेट टूनामेंट कडा मुकाबला फाइनल मेच पहले इडिंका आखरी ओवर छठा ओवर अगले के जडि प्रजाबती को उठा के खेला है फिल्डर नीचे और दूसरे बंग के लिए बागे है और दो रन आसानी से पूरे किये अगले गैन जडि प्रजाबती के लिए बैतरी गैन फूस्किया एकरन फाइनल मेच पहले इडिंक आखरी ओवर छठा ओवर उठा के केला है फिल्डर नीचे और एक एच ड्रॉप और एक रन आसानी से पूरा करते हुए दूसरे रन के लिए बागे है और दूसरा रन भी पूरा किया और भाइके रुप में एक रन मिलेगा कुल मिलाकर तीन रन आखरी ओवर बोलर बोलिंग मारभर गयर गनेंगे मितुल चोधरी को एक रन भाइके रुप में पहले इंग का आखरी ओवर मितुल चोधरी को गयान करेंगे बैद रिंग है एक रुप में एक और की समापती स्कोर जा पहुचा तो तेर रन सेवन्टी थ्री डेविल बहुत तेर सेवन्टी टू रन आर्वी इलेवन ने पहले बल्ले बाजी करते हुए शेवन्टी टू रन बनाए है डेविलेवन को जितने के लिए छे ओर में शेवन्टी थ्री रन बनाने है तो तेर करवाना पही बहुत तेर थे हैं तो तेर करवाना स्कोरर भई फाइनल स्कोर भई तो तेर रन फाइनल स्कोर चुवत तेर करवाना जितवा माट डेविलेवन आर्वी इलेवन ने पहले बल्ले बाजी करते हुए शेवन्टी थ्री रन बनाए है डेविलेवन को जितने के लिए शेवन्टी फोर रन की जरूरत चेया ओवर में आर्वी इलेवन लिम्बा भई फटाफट फिल्ड सजाले गमन भई भवाजी लिम्बा भई जल से चल्ड फिल्ड सजाले अंतेरा हो जायेगा डक्वस्ट लुईस का नियम लागू होगा ओर कटी जायेगी विशाल पलियर्ड कोमेंटरी बॉक्स की ओर कलावार सो 2024 कड़ा मुकाबला फाइनल मुकाबला पहले बल्ले बाजी करते हुए आर्वी इलेवन ने 73 अन बनाए है और आमात्रित किया है देव इलेवन को चुहत्तर रन बनाने के लिए आर्वी इलेवन की ओर से पहला ओवले के मितुल चौधरी पहले गैन उठाले चे रन के लिए पहला गैन चे रन के लिए चुहत्तर रन का टार्गेट पहली गैन शे रन के लिए उठा के खेलना चाहा बैत्रिन फिल्डिंग वहा आर्वी इलेवन के फिल्डर द्वारा दिनेश्ब पुमरिया दिन्शा बंशा हमारि मिस मजूद लूदज। गैंपर ऊक्राइल में वंपारऊ अंपारिम आपारि er उर्चा है आपर अखरी जिज्मन फाइनल मुकाबला दूसरे इनिंग का पहला ओवर उठा के खेला है छे रन के लिए काफी दबाव में हैं मिदुल चौधरी अपने पहले ओवर में इसी बीच ये गेंद उठा कर मार दिया है गेंद को गेंद हवा में और यहाँ पर केश ड्रोब होता हुआ और उसी बीच दोनों ही बले बाज को समय था एक रन लेने का इसी एक रन के साथ स्कोर जा पहुंचा है 20 रन बिना किसी विकेट होए आरवी लेवन ने 73 रन का लक्षांग दिया है उसको पार करती हुई देवी लेवन और इसी बीच ये गेंद बहुत ही अच्छी गेंद दी बले बाज को बीट करती हुई सीधी विकेट कीपर के दास्तानों में रन की कोई गुंजाईस नहीं स्कोर अभी भी ठेरा हुआ 20 रन गेंद बाज मितुल अपने कोटे का पहला आवर लेकर तैयार एक बार फिट से राइडन आवर दे विकेट लेकर बले बाज के सामने सोड़ बले बले बाज चुके विकेट कीपर भी चुके लेकिन समय नहीं था बले बाजो को रन लेने का कोई रन नहीं कोई मुनाफ़ा नहीं स्कोर अभी भी रुका हुआ 20 रन एक अवर की समापति के बाद जीतने के लिए 73 रन का लक्षांक आरवी 11 ने दिया है देव 11 को जीतने के लिए अभी 53 रनों की जरूरत बच्ची भी पाँच और में 53 रन बनाने हैं यानि कि 10 के उपर से आउसत से यह मेच अगर जीतना है तो खेलना पड़ेगा बहुती रोमांचक और रोचक मुकाबला फाइनल बुकाबला चलता हुआ एक बार फिट से ने गेंद बाज लेफ टाम आवर दो फिकेट लेकार सोट अप लेंद केंटी उठा कर मर दिया गेंजारी यह सीमा रेखा के उपर से देखना है अंपाइर का डिसीजन क्या आता है सुपो दवे आज की अंपाइरिंग की स हो कि अब देखना है डिसीजन क्या अंपाइर शुबद दवे का डिसीजन का इंतजार उसका याँसा यह पर स्कोरिंग में आगे के रन प्लस किये जाएगे और अंपाइर सुपो दवे का डिसीजन लास्ट चार रन और इसी चारणों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ तयार एक बार फीड से गेंद बाज लेट अना वर दे विकेट लेकार बले बाज के सामने ये गेंद बहुत यह अची गेंद थी योरकर लेंद गेंद थी बले बाज को पूरी तरह से काबू में रखते हुए बले बाज ने गेंद को सनमान दिया रन की कोई गुंजाइज नहीं, स्कोर अभी भी ठहरा हुआ तयार, एक बार फीड से लेप्टाम हावर दविकेट एक बार फीड से उठाकर मारने की कोशिज, बले और गेंद का संगम नहीं हुआ गेंसी दी पेरों पर जाकर टकराई, रन की कोई गुंजाइज नहीं यह डोट बोल के रूप में, बहुती बढ़िया हुआ अवर जाता हुआ आरवी इलेवन की ओर से, बहुती बढ़िया मुकाबला आरवी इलेवन और देव इलेवन के बीच इस बार उठाकर मर दिया है, देखना है क्या होता है, एक आथ से लपकने की ट्राई, लेकिन नाकामियाब केज ड्रोप हुता हुआ, बलेवाज को समय था, एक रन लेने का, और इसी बीच एक रन भी चुरा लिया बहुती बढ़िया, दोनों ही बलेवाज के द्वारा, बलेवाजी, फाइनल मुकाबला चलता हुआ, बिच ग्राउंड के उपर, देखना है कौन सी टीम, आज अपना जंडा इस ग्राउंड के उपर गारती है कुल मिलाकर छे टीमों ने इस टूनामेंट में इससा लिया था, उसमें से लास्ट दो टीमें फाइनल खेलती हुई, इस बीच लेक्स्टम से बाहर जाती हुए गैंड, और इसी बीच कोई डिसीजन नहीं, ड़ट बोल के रूप में ये जाएगी गैंड, फाइनल मुकाबला है तो ये इससा तो सोड़ा रहेगा, क्योंकि ट्रोफी लेने की बात है, चेंपियन ट्रोफी के लिए कुछ भी करने के लिए तियार, दोनों ही टीम, कोई अमपायर को डिसीजन में एकदब मध्यस्ती रहना पड़ेगा, कोई भी साइड उसको जुकना नहीं है, कोई दबावों में भी आना नहीं है, उसका डिसीजन आखरी डिसीजन रहेगा, ये हमारे आईज़क कमीटी का ओर्डर है, दोनों ही टीमों को भी उसको मानना पड़ेगा, जो भी डिसीजन रहेगा, अमपायर का डिसीजन, फाइनल डिसीजन रहेगा, लेकिन देखना है, आखिरकार डिसीजन क्या आता है, फाइनल ट्रोफी की खोज में दोनों ही टीम, कुछ भी करके ये मैं जितना है, करो या मरो, कुछ भी करो, लास में मैं जितन है बस गब्रु भाई का वाद ज्यादा आ रहा है लिम्बा भाई और गब्रु भाई दोनों ही टीम हमने सामने है अब देखना है आखरी डी सीजर अंपायर का क्या रहेगा आप बुझे बता है ओवर की समाप्ती स्कोरिंग स्कोरिंग वाला कोन है अलो अभी जान भाई बजू आई अभी जान भाई जान है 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 कि एक गेंद बाकी है हमारा स्कोर बोर्ड जो यहां पर हो रहा है उसमें यहां पर बताया जा रहा है कि एक आखरी गेंद बाकी है तो आखरी गेंद फैकने पड़ेगी सुबोध भाई अंडर प्रेसर में अभी सुबोध भाई कभी भी अंपायरिंग के लिए बोलेंगे तो बोलेंगे मुझे रहने दो टेंसल वाला मामला है दोनों ही टीम अभी सुबोध भाई को बीच में ले लिया है और दिखने भी नहीं देते हैं कोई टेंसर नहीं अराम सी हम पर इंग करो कोई टेंसर नहीं मढद्यस्ति करना है कोई चिंता की बात नहीं है अच्छ आप अंब उम्पैरिंग मैं थोड़ा सा तब दिली किया गया अब आये सुनिल भाई अमपारीं की सेवा देने के लिए सुबत भाई आजाओ, मरे पास आजाओ यह होट मेंच है, पुरा गरम रहेगा जब तक पुरा नहीं होगा, तब तक गरम रहेगा पुरा फिराल, एक बार फिर से आखरी गेंड लेकर, दूसरे अवर की लास गेंड, बलेबाद सित्या, रोचक मुकाबला, लेप टाना और विकैट, उठाकर मार दिया, निश्ची द्रूप से केट, सीमा रहेखा के उपर से छे रहन, बाहूती बहतरीन सोट, और इसी छे रहनों के साथ, और की भी समाप्ती और बहूती बड़ी अंदाज के साथ खेलती हुई, डेव 11, चेंपिन ट्रोफी की और आगे बढ़ती हुई देन, डिजर्ट, रिशोट के अंदर खेला जा रहा, यह सेलीबिरीटी क्रिकेट ट्रूनामेंट, जिसका फाइनल मुकाबला, हाई वल्टेज मुकाबला, चलता हुआ, लिमबा भाई दियार, तीस तरी अवर के अगली गया है, सोट अपलेंद केंथी, खेल दिया उसको ल तीसरा आवर, लिमबा भाई के रूप में, अपने कोटे का पहला आवर, पारी का तीसरा निर्दारी छे अवर का यह फाइनल मुकाबला, तयार एक बार फिट से, लिमबा भाई, राइड अन आवर दिगेट, उठाकर मार दिया है, एक बार फिट से, सीमा रेखा के बहार, शिक्स, और इसी 6 रनों के शाथ, 38 पर पहुँच चुकी है, देव 11, एक बार फिट से, खेल दिया है, मिड विकेट बाउंटरी लैंड की और, एक रन के लिए निकल पड़े है, और बहुत ही बढ़िया तरीके से, एक रन पूरा करते होए, दोनों ही बले बाज, एक रन के लिए 73 रन का लक्षांग दिया है, इसी बीज यगें, बढ़िया तरीके से, खेज केला, और यहाँ पर केज, बहुत अच्छी ट्राइब भी थी, लेकिन, सोट भी उतना, स्टोक वाला था, इसलिए हाथ में से, खेज चुटा, और इसी बीज, निश्ची द्रूप से, सीम के लिए 28 रनों की जरूरत बचे हुई 18 केंदों से, अडार बोल 28 रन, अडार अडार केंदों में 28 रन चाहिए, कापी रोमाइंच चक मुकाब्ला, अगरी बोल, अभी अवर नहीं हुई है, अभी आखरी गेंद साइद बाकी है, तीसरी अवर की, आखरी गेंद लेकार, गेंद बाच, लिम्बाबाई, ओ, बहुती बढ़िया गेंद गेंद नीची रही, बले बाच को बीट करती हुई, लेकिन बाई का रन जरूर मिलेगा यहाँ पर देविलेवन को, और इसी एक रन के साथ, स्कोर जा पहुचा है, 40 रन, 40 अलो, अब आये हैं गेंद बाची करने के लिए, यस, यस रवाद, राइडन आवर द विकेट लेकर, चोथा आवर पारी का, और अपने खोटे का, पहला वार, लेटन आवर द विकेट, सोट अप लेंद गेंद लेकिन एक रन से नहीं रोक पाएंगे, एक रन मिल गया, और इसी एक रन के साथ, स्कोर बोर्ड, स्कोर बोर्ड, 40, 17 गेंदों में, 27 रनों की जरूरत, 70 बोलमा, 27 रन, रोचक मुकाबला, यस त्यार एक बार से लेटन आवर द विकेट, एक रुटाकर मार दिया, निश्ची दूप से गेंद, सी मार एक आगे बाहर, चार रनों के लिए, चार रनों के लिए, काफी रोमान्चक मुकाबला, जिसका, फाइनल हाई वोल्टेज मुकाबला, जिसका, चल रहा है ये, चोथा आवर, यस रबारी के रूप में, त्यार एक बार फीड से है, सोड़ो बलेंद केंथी, उटा कर मारा हवा में केंथ, निचे राजन राइका, और यह बहतरीन केज लपकते हुए, और इसी बीच यहाँ पर देव 11 के पहली विकेट का खात्मा, और एक उत्सा की किरन, यहाँ पर आरवी 11 के अंदर आती हुई, यस पहली विकेट लेने व टाइम हमारे पास कम है, जल्दी से अंपायर में चरू सरू करवा है, अभी अंदेरा हो जाएगा, तो फिर गेंद भी दीकनी नहीं होगी, अब गेंद भाजी में आया है, लाल भाए, गेंद भाजी में, यस तयार, लेटन आवर दीकेट, बहुत ही बढ़िया थरी किसा है, उसको गली में खेल दिया है, कमेंटर बॉक्स के नीचे आती हुई गेंद, और साइद एक एकरन, एकरन यहाँ पर, डिकलेर किया गया है, ऐसा बोल रहे हैं, अमपायर, तयार, एक बार फिट से गेंद भाज, यस, लेटन आवर दीकेट लेकर, बले भाज के सामने, उठा कर अमारने की कोशिज, लेकिन सही तरीके से, गेंद बले पर आई नहीं, गेंद वहीं पर लूड की, रन की कोई गु 52, तेरा गेंदों में, 22 रनों की जरुवत, तेर बोल, 22 रन, नव विकेट हातमा, तयार एक बार फिट से गेंद भाज, यस, बहुती बढ़िया तरीके से गेंद को क्लिक कर दिया, और रन के ले निकल पड़े, और यहां पर साइद ओर थ्रो रहेगा, एक रन दोड के आया और एक रन बाई का, या स्वरी, एक रन और तोगा, यानि कूल मिला कर दो रन, दो रन आ चुके है, अब जितने के लिए, 12 गेंदों में, 21 रनों की जरुवत, बारा गेंदों में, 20 रनों की जरुवत, बे अवर मां, 20 रन करवाना, जित्वा माटे देवी लवनने, सुद् अपस्ति थिया, एमनू आई कोमेंटरी बोक्स मां हर्दिक स्वागा चे, जेमने, आ मेंचनी अंदर जे खंबा उपरना दे लोगा चे, हमारा ही तेस भाई धर्ति डिजिटल, एपन आई उपस्ति दोई, एमनू पन हर्दिक स्वागा चे, जनकार म्यूजीक, रागव डि टीम, जेमने टीम वर्क थी, एक सरस मज़रों आयोजन, अंपारिंग माजे शुनील भाई जे, एमनू पन खूब सरसे हूँ, योगदान, अब आखरी दोई ओवर में 20 रन चाहिए, भले बाजी में, त्यार, इस बार उटाकर मारने की काउसिस में, गेंद, चूकी, डॉट बॉल, बहुत ही बढ़िया और, स्लोग और में जब ऐसी गेंद बाजी होती है, तब तिम को एक होसला मिलता है, अब ग्यारा गेंदों में 20 रन, रोमान चक मुकाबला, उठाकर मार दिया है, फोलो त्रों में खुद गेंद बाजी ने फिल्ड किया, अब दस गेंद 20 रन, एक बुल मा बे रन, गोटे गोटे बे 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 रन, त्यार, लेट अन वर्द विकेट, उठाकर मार दिया, निस सी दूप से, छे रन, और धिरे धिरे, देव लवन इस मेंच में पकड बनाती ह जीतने के लिए 9 गेंदों में, 14 रनों की जरुवत, काफी रोमान चक मुकाबला, काफी उत्सा चलता हुआ देव लेवन, एक बार हारने के बाद, वापस अपनी टीम खड़ी होती हुई, और ये गेंद बहुती बढ़िया डोट बॉल, आठ गेंदे, 14 रन, आठ बोल, 14 रन, 9 विकेट आत्मा, तयार एक बार फिट्स है, लेप टन आवर द विकेट, और ये सोट अप लेंद की, गेंद को खेल दिया है, सोट मीड विकेट पर, एक रन के लिए, एक रन के साथ, जितने के लिए अभी, आकरी, साथ गेंदों में, 13 रनों की जरूरत, कापी रोमान्चक मुकाबला, रोचक जंग, देविलेवन वर्सीज, आरविलेवन, येगेंद, उठा कर मार दिया, और येगेंद सीमा रेखा के उपर से, छे रन, देविलेवन के कप्तान, गवन भुवाजी, कापी खुस दिखते हुए, पुरी तरह से, मैच अपनी गिरफ्त में लेते हुए, अब आकरी अवर में, छे गेंदों में साथ रनों की जरूरत, अब कुछ चमतकर हो, तो ही आरविलेवन इस मेंच में आ सकती है, बाकी कोई चांस दिख नहीं रहे है, यहाँ पर बहुत अच्छी मेनत कर रहे है, लेकिन अब देखना है, आकरी अवर, किस खेलाड़ी के मितुल चोधरी तयार, अपनी टीम का जिम्माली हुए है, आकरी छे गेंदों में, साथ रन देखना है, मितुल चोधरी क्या करता है अपनी टीम के लिए, गेंद बाज, मितुल तयार, राइट अनवर दो विकेट, बले बाज के सामने, और यह मेंच, देविलेवन ने जीत लिया है, अभी, एक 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 रन और बाकी है, मेच बरोबरी हो चुकी है, मेच बरोबरी हो चुकी है, अब एक रन जीत से, एक रन चेंपियन ट्रोपी से दूर, एक रन चेंपियन ट्रोपी से दूर, साइध यह मेच, यहाँ पर आरवी लेवन ने जीत लिया है, चल रह दो पर एक बज़े से जो मुकाबला था उसका फाइनल मुकाबला आज देव 11 ने जित लिया है देव 11 आज की इस टूनामेंट में चेंपियन हुई है कोंगरेचुलेशन देव 11 आरव 11 की बहुत अच्छी मेहनत थी लिंबा भाई मितुल भाई यस पूरी टीम राजन भाई राइका बहुत अच्छी मेहनत की लेकिन क्रिकेट में एक को जीतना है और एक को आरना है वो चलता रहता है लेकिन लिंबा भाई बहुत अच्छी मेहन यानि कि देव 11 या आपर Championship का खिताब जोरदार तालियों के साथ हम सन्वान करेंगे गमन भुवाजी और उसकी टीम कभरुभाई 11 जोरदार थे गमन सान्त अलिलावन तो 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 पर आलो आलो अब प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन स्टार्ट करना इसलिए आप सबको बिंतिये सांती बनाए रखें हालो हालो बदाने विननती जे उपस्तित आपना तमाम मेहमानों उपसित आपना बदाज गेस्ट लोगोंने विननती जे के गेट पासे बदाए पोचवानू जे आपने कटोशन ती बापु आविया जे आने एमनी जोडे आपने गमन बाई सांतल जेनी टीम चेंपियन तही जे तो गोडी उपर बनने लावा मावेचे तो एमनी साथे आपना दरेक टीम ना खेलाडियों तेमाज उपस्तित आपना सर्व मेहमानों गेट उपर बजा पोच्छे आने त्याथी वाजते गाचते आपने कटोशन ती आवेला बापु आने गमन बाई सांतल ने एमने गोडी उपर लावीशू तो विननती आप सर्वन है के बजाज लोगों गेट पर जसे धनिवाद जाज रावी बाई खोराज एमने पड़ विनन दीशे के बाई तमारा मित्रच जेंपियों धिया से तो तमें पड़तिया पोचो रवी बाई खोराज यहनी टीम ने लेए तमारा मित्रच जीतेला जे तो यहनी साथ राजन भाई राइका मितूल भाई साइलेज भाई दरेक ने विननती जे दरेक प्लेयर ने एक मोबाईल ने एक गडियाल बनने साथे आता अले कोई ने मलेला होई तो आया कोमेंटरी बोक्स माँ आपे दरेक लोगोंने विननती जे खास आपणा जेटला पड़ गेस्ट लोगों उबाचाया एन विननती जे राजन भाई साहिलेज भाई अपणा दरेक मित्रों बद्धाज लोगों गेट पासे जसे आने त्या थी आपड़े आवान उझे ले विननती शर्वन है कोई पड़ो लोगो आयेना उपड़े विलिडा वे नाओ परे विश्णु भाई ना मेमान का राजु भाई मतू भॉर्वाई विश्णू भाई जयत्पुर्ना मित्रा राजु भाई पुरुपरु Minsk ुपका विननंथी जै के आप लोगो मत्रु काका पन आपने गोडी उपर बेसीन आ हुआ ना जे तो मत्रु काका ने पन विनन्दी करू का आप लोको पन त्या तमारा माटे गोडी नी व्योस्ता राके ली जेता तमे पन प्लीज गेट उपर जसो दंचुग भाई शोमनाथ थी कास बदारेला जे शोमनाथ गेट वे एमना माटे पन गोडी नी व्योस्ता राके ली जेता दंचुग भाई पिठर दंचुग भाई पिठर रामेश्वर ग्रूप शोमनाथ एमने पन विनन्दी करू इतेस बाई धरती डिजिटल एमने साथे ले ने त्या गेट उपर जसो इतेस बाई दंचुग भाई ने साथे ले यहने आप गेट तर प्रियान करशो मत्रुका काने ले ने वासुबाई जगुदन राजुबाई राजुबाई पिठर शाथे जसे गेट उपर जसे राजुबाई मत्रुका काने ले ने विननन्दी जे साथे व झाल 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 पुषा भाट्या पुषा बेन भाट्या ने विननती करू के आप लोको बेड मीटर नी जे बेनोनी में चीस चालू जे एने अंदर थी बे नाम अमने विनर और रनर अपना बे नाम अप्पाना जे अले आप लोको आपनू ट्रोफी राखे लीजे आप डिसीजन लेशो उसा बाट्या विननती करवा मावे के आखो डिसीजन लेशे आजे बेनो रमी रही जे एमा थी फर्स्त आने शेकेंड नंबर सिलेक कर से आने पच्छी एमने आई थी ट्रोफी थी आपने सन्मानित करीशू झाल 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 पर जसे गेट परती बजावान हूँ जे आपड़ा गेस्त लोगोँ आई गया जे त्यारी आने त्यारी वाध्यक्ट्य आट्ट्य आपड़े ट्रोफी एनायद मंड़े आई पहुच्वान जे अले विननती जेक्या आप बद्यांज लोगो गेट पासे जसों धन्यबाद झाल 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 झाल